जीने के ऊपरी रोशन हिस्से में एक बालों भरी खोपड़ी नज़र आई। ही ही ही, हँसी की आवाज़ जैसे पहिया पंक्चर हो गया हो। इसका मुँह खुला हुआ था। दांत एक भी नहीं था, इसलिए हँसी हवा के भपके की तरह निकल रही थी। सूखे गर्द से अटे हुए बाल चेहरे पर बिखरे हुए थे। आँखें अंदर को धंसी हुई थी। गालों के पिचकने की वजह से चेहरे की एक एक हड्डी उभरी हुई थी। वो ऊपरी बरामदे में आकर खड़ा हो गया। मैंने इसकी आँखों में झांकते इसकी सवाल, इसकी सोच में सवाल किया, मैं कौन हूँ? मेरा नाम क्या है? उसे जवाबन सोचना चाहिए था, मगर वो बड़बड़ाने लगा। मैंने गौर से सुनने की कोशिश की, मगर कुछ समझ में नहीं आया, क्योंकि इसकी आवाज़ बड़ी कमज़ोर थी और जो बात वो कह रहा था, वो उसके पोपले मुँह से हवा के भपके की तरह निकल रही थी। फिर मैंने इसके करीब पहुँच कर कहा, मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा है, तुम कौन सी ज़ुबान बोल रहे हो? ही ही ही, बुढ़ापे की ज़बान जवानी की समझ में नहीं आती, मगर वो जो जवान लहू का प्यासा है, मैं इसकी आवाज़ सुन रहा हूँ, तुम भी जवान हो, वो तुम्हारे भी खून का प्यासा है, भाग जाओ भाग जाओ, मगर तुम भाग कर कहाँ जाओगे? किले के आहनी दरवाजे बंद हैं, वो दरवाजे कब्र की मिट्टी से ज़्यादा मज़बूत हैं। मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें ऐसी जगह छुपा दूँगा कि वह तुम्हारी बू नहीं सूंघ सकेगा। उसकी आधी बातें पोपले मुँह की हवा में उड़ जाती थी, फिर भी मैंने समझ लिया कि वो क्या कह रहा है। मैंने अंदाजे के मुताबिक कहा, मैं समझ गया, तुम आर्थर और रूथ के डैडी हो, तुम्हारा नाम माइक है? उसने इस बात में सर हिलाकर कहा, हाँ, मैं इनका बाप हूँ, मगर वो सब मुझे हप्ती और दीवाना समझते हैं, मगर मैं हप्ती नहीं हूँ, मैं मैं होशमंद हूँ, मैं अंधेरे में शैतान के कदमों की आहट सुन लेता हूँ। देखो वो तुम्हारी बू सूंघता हुआ आ रहा है, जरा कान लगाकर इसकी आवाज़ को सुनो। यक बयक रात का सन्नाटा लरस गया। फड़ फड़ फड़फड़ की आवाज़ के साथ लकड़ी का जीना फिर कराहने लगा। क्या चमगादड़ें भी परों को फड़फड़ाती हुई जीने पर चढ़ती हैं? बूढ़े माइक ने मेरा हाथ पकड़कर एक तरफ़ खींचते हुए कहा, देर ना करो, अपनी बू को इससे दूर ले जाओ, चलो भागो, जल्दी आओ। इस बूढ़े में इतनी कुव्वत नहीं थी कि मुझे खींच कर ले जा सकता, लेकिन मैं खुद खींचता चला गया। हम दोनों आगे बढ़ते हुए रोशन हिस्से से निकलकर तारीख हिस्से में पहुँच गए। बूढ़ा माइक दीवार पर दोनों हाथ रखकर इसके दरमियान से एक पत्थर निकाल रहा था। इसी वक्त फिर परों के फड़फड़ाने की आवाज़ सुनाई दी। वह लकड़ी का जीना कराह रहा था। फिर मेरे करीब ही एकदम से गिरगिराहट की आवाज़ सुनाई दी। मैं दीवार से लगा खड़ा था। इस गिरगिराहट की आवाज़ के साथ ही अचानक इस दीवार के अंदर चला गया। चंद लम्हों तक तो कुछ समझ नहीं आया कि मेरे साथ क्या हो रहा है।
अब मैं फर्श पर गिरा हुआ था। गिरगिराहट की आवाज़ फिर सुनाई दी। इसके बाद खामोशी छा गई। मैं आंखें फाड़ फाड़ कर अपने चारों तरफ देखने लगा, मगर कब्र की हौलनाक तारीकी में भी कुछ नजर नहीं आता। चंद लम्हों तक मैं खामोश बैठा अपने जहन को पुरस्कून बनाता रहा। फिर यह बात समझ में आ गई कि जिस दीवार से मैं टेक लगाकर खड़ा हुआ था वो मेरे पीछे की तरफ हट गई थी। ऐसे वक्त मैं अपना तवाज़ुन बरकरार न रख सका और इस तारीख हिस्से में आकर गिर पड़ा था। अब वो मुतहर्रिक दीवार और वो बूढ़ा माइक और ऊपरी मंजिल का वो रोशन हिस्सा सब कुछ नज़रों से ओझल हो गया था। मैंने बैठे बैठे सामने की तरफ दोनों हाथ बढ़ाए। मेरे हाथ पथरीली दीवार से जाकर लग गए। मैं उठकर खड़ा हो गया। फिर मैंने पलट कर अपने दोनों हाथ आगे की तरफ बढ़ाए, फिर संभल कर आगे की तरफ कदम उठाया। दो कदम आगे बढ़ते ही मेरे दोनों हाथ मेरे दोनों हाथ पैर दीवार से टकरा गए। यानी मेरे आगे पीछे दोनों तरफ मतवाजी दीवारें खड़ी हुई थीं। मैंने बाएं तरफ घूम कर इसी तरह दोनों हाथ आगे बढ़ाकर चलना शुरू किया। वहाँ तीन कदम के फासले पर ही तीसरी दीवार ने रास्ता रोक लिया। वाकई कब्र की तरह चारों तरफ से दीवारें चुन दी गई थीं। पता नहीं तकदीर ने मुझे कहाँ ला फेंका था। मैंने दिल ही दिल में कहा, बेटे फरहाद अली तैमूर, अब बैठे ख्याल ख्वानी करते रहो। मैंने बूढ़े माइक के ख्याल को पढ़ा। क्या पढ़ा ये नहीं बताऊंगा, इसलिए कि मैं आपको भी अपने साथ कब्र के इस अंधेरे में सफ़र कराना चाहता हूँ। वैसे इतना बता देना चाहता हूँ कि बेचारे माइक ने मुझसे दुश्मनी नहीं की थी और वो चारों यानी मोइसोमोटो, फटाबा, आर्थर और रूथ भी मुझसे बहुत दूर थे। बहरहाल इस आंखें फोड़ देने वाली तारीकी में तीन तरफ दीवारों को महसूस कर चुका था। इसके बाद मैं दोनों हाथ आगे बढ़ाकर चौथी सिमत आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाने लगा। ज़ाती तजुर्बे से पता चल रहा था कि अंधे किस तरह ज़िंदगी के अंधेरे रास्ते पर चलते होंगे। चौथी सिमत किसी दीवार ने रास्ता नहीं रोका। मैं संभल संभल कर कदम रखता हुआ आगे बढ़ता चला गया। वो कला की कोई बहुत ही खुफिया राहदरी थी, जैसा कि आमतौर से दास्तानों में पुराने किलों के खुफिया रास्तों और तहखानों के मुतल्लिक सुना जाता है। बिल्कुल ऐसे ही किसी रास्ते से मैं गुजर रहा था और महसूस कर रहा था कि वो अंधी राहदरी बतदरीज नीचे की तरफ जा रही। दस मिनट के बाद ही मैं चलते चलते ज़रा ठहर गया। दूर अंधेरे में दो सितारे टिमटिमा रहे थे। मैंने दोनों हाथों से आंखें मल कर देखा तो वो दो सुलगती हुई आंखें नजर आईं। मैं जो किसी की भी आंखों में उतर कर दिमाग में पहुंच जाता हूं, तो इन आंखों में भी उतरने की कोशिश की, मगर इन आंखों के पीछे तो कोई दिमाग नहीं था। मैं थोड़ी देर तक हैरानी से सोचता रहा, फिर आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने लगा। ज़रा करीब पहुंचकर मुझे अपनी बौखलाहट पर शर्मिंदगी हुई, क्योंकि वो आंखें नहीं दो सुराख थे। सुराखों की बनावट बिल्कुल आंखों की तरह थी और उनके पीछे जर्द रोशनी नजर आ रही थी। मुझे कुछ उम्मीद नजर आई कि अब इस कब्र की ठंडी तारीकी से निकलने का मौका मिलेगा। मैंने बिल्कुल करीब पहुंचकर इन दोनों सुराखों पर अपनी आंखें लगा दी। दूसरी तरफ मुझे एक कशादा कमरा नजर आया। सिगार मेज के एक तरफ एक शमादान रखी हुई थी जिसमें चार मोमबत्तियां सुलग रही थीं। एक दरमियाने कद की नौजवान लड़की शमादान की तरफ रुख की अपना लिबास उतार रही थी। ऐसे वक्त हर शरीफ आदमी को आंखें बंद कर लेना चाहिए, लेकिन इतनी देर से तो मैं आंखें खुली रखने के बावजूद अंधा बनकर वहां तक पहुंचा था।
अब बाहर निकलने की उम्मीद नज़र आ रही थी तो मैं कैसे आँखें बंद कर लेता? इसके मुख्तसर से लबास से पता चल रहा था कि अब वो सोने के लिए जा रही है। लबास के बोझ से आज़ाद होने के बाद वो एक भरपूर अंगड़ाई लेती हुई पलट गई। तब मैंने इसका चेहरा देखा। वो सोजोको थी। मैंने इसके दिमाग में झाँक कर इसकी खैरियत मालूम की। पता चला कि वो कैद किए जाने के बावजूद मुतमईन है। उसे इत्मीनान इसलिए था कि अब तक किसी ने इस पर जुल्म नहीं किया था। कोई बात इसके मिजाज के खिलाफ नहीं हुई थी। इसके आराम का ख़ास ख्याल रखा जा रहा था। फिर उसे यकीन था कि उसका बाप कर्नल और सीक्रेट सर्विस के लोग उसे ज़रूर ढूंढ निकालेंगे। बहरहाल अब मैं अपने आप को इस कैद से निकालना चाहता था और मेरा ख्याल था कि सुजोको के कमरे में पहुँचने के लिए वहाँ से कोई दरवाज़ा ज़रूर होगा। मैं इस दीवार को टटोलने लगा। एक जगह दीवार ज़रा हिलती हुई नज़र आई। मैं दो कदम हट कर पीछे की तरफ़ गया, फिर तेज़ी से आगे बढ़ते हुए अपनी पुश्त से दरवाजे पर ज़ोर का धक्का मारा। फिर जैसे मैं एक साथ के लिए फ़ज़ा में मुअल्लक हो गया, अपनी जगह से जैसे उड़ता हुआ आया, फिर बड़े से पलंग के मुलायम बिस्तर पर चारों शाने चित गिर पड़ा। बहरहाल अब मैं अपने आप को इस कैद से निकालना चाहता था और मेरा ख्याल था कि सुजोको के कमरे में पहुँचने के लिए वहाँ से कोई दरवाज़ा ज़रूर होगा। मैं इस दीवार को टटोलने लगा। एक जगह दीवार ज़रा हिलती हुई नज़र आई। मैं दो कदम हट कर पीछे की तरफ़ गया, फिर तेज़ी से आगे बढ़ते हुए अपनी पुश्त से दरवाजे पर ज़ोर का धक्का मारा। फिर जैसे मैं एक साथ के लिए फ़ज़ा में मुअल्लक हो गया, अपनी जगह से जैसे उठता हुआ आया, फिर बड़े से पलंग के मुलायम बिस्तर पर चारों शाने चित गिर पड़ा। सुजोको सोने के लिए इसी पलंग पर आ रही थी। मुझे देखते ही इसने ज़ोर की चीख मारी, फिर दरवाजे की तरफ़ भागती चली गई। मैं आँखें फाड़े अपने सामने की दीवार को देख रहा था। वहाँ भी दीवार पर एक कदादम तस्वीर लगी हुई थी और वो ख्याली तस्वीर थी। मैं ऐसी तस्वीर के पास से उड़ता हुआ इस पलंग पर आया था, यानी वो दीवार के जिस हिस्से पर लगी हुई थी, पथरीली दीवार का वो हिस्सा मुतहर्रिक था। यूँ समझिए कि रिवॉल्विंग चेयर की तरह वो दीवार घूमती थी और आने जाने का रास्ता देने के बाद फिर घूमकर अपनी जगह आ जाती थी। इस दीवार के मैकेनिज्म को समझने के लिए मैंने सुजोको की तरफ़ तवज्जो दी। वो कमरे से बाहर निकलने के लिए दरवाजे को पीट रही थी, चूँकि वो कैदी थी, इसलिए दरवाज़ा बाहर से बंद था। वो सहम सहम कर मेरी जानब भी देखती जा रही थी। अगर मैं मेकअप में ना होता तो वो मुझे पहचान लेती, क्योंकि एक बार वो मुझे देख चुकी थी। मैंने खुद को इस पर ज़ाहिर नहीं किया। मैं फ़िलहाल ये ज़ाहिर नहीं करना चाहता था कि बहसीत फरहाद मैं इसके पास पहुँच गया हूँ। मैं सोनिया को मौका देना चाहता था कि वो अपनी शर्त के मुताबिक सुजोको तक पहुँच जाए। सुजोको को वहाँ से वापस ले जाने का जहाँ तक सवाल था तो मैं तकरीबन वो शर्त जीत चुका था, क्योंकि अब मैं किसी वक्त भी सुजोको को वहाँ से निकाल कर ले जा सकता था। लेकिन एक मर्द की जीत इसमें है कि वो अपनी औरत को शर्त हारने से बचा ले। मैं सोनिया के गुरूर को ठेस नहीं पहुंचाना चाहता था। फिर जैसा कि मैं कह चुका हूँ कि मैं किसी न किसी तरह इस ड्रैकुला तक पहुंचना चाहता था। थोड़ी देर बाद दरवाज़ा खुल गया। मोइसोमोटो, रूथ, आर्थर और फटाबा बदहवासी में दौड़ते हुए कमरे में चले आए। फटाबा के हाथ में रिवॉल्वर और आर्थर के हाथ में एक नंगा चाकू था। मैं इत्मीनान से पलंग पर प्लेथी मारकर बैठ गया। सुजोको दहशत ज़दा होकर रूथ से लिपट गई थी और कह रही थी, ये बदमाश पता नहीं मेरे कमरे में कहाँ से आ गया है। ऐसा मालूम होता है कि छत से टपक पड़ा है। कौन है ये? सब लोग मुझे हैरानी से आंखें फाड़ फाड़ कर देख रहे थे। फटाबा ने कदम आगे बढ़कर मुझसे पूछा, तुम तुम इस कमरे में क्या, कहाँ से आ गए? मैंने दोनों हाथ उठाकर मुस्कुराते हुए कहा, अल्लाह बड़ा कारसाज है, कभी छप्पर फाड़ कर दौलत देता और कभी दीवार फाड़ कर मुझे हसीनों के पास पहुंचा देता है। वैसे ये जापानी गुड़िया बड़ी हसीन है, कहाँ से उड़ा कर लाए हो? बकवास मत करो, फटाबा ने गुस्से से धाड़ते हुए कहा। सीधी तरह बताओ कि इस कमरे में किस तरह आए हो? मैंने बदस्तूर मुस्कुराते हुए जवाब दिया, मिस्टर फटाबा, तुम इस कला के मालिक हो, तुम्हें अच्छी तरह मालूम होना चाहिए कि इस बंद कमरे में मैं किधर से आया हूँ या किधर से आ सकता हूँ। फटाबा और आर्थर एक दूसरे को सवालिया नज़रों से देखने लगे। सुजुको ने एहतजाज किया, ये कमरा महफूज नहीं है, मैं यहाँ नहीं रहूँगी, मुझे बताया जाए, मुझे बताया जाए कि ये बदमाश कहाँ से आया है। मैंने बड़े प्यार से पुचकारते हुए कहा, मेरी जापानी गुड़िया, मुझे बदमाश कहकर मेरा दिल ना तोड़ो, मैं तुम्हारे हुस्न का दीवाना हूँ। ये दीवाने जो तुम्हारे साथ खड़े हुए हैं, ये शायद तुम्हें कभी ना बताते कि इस कमरे में आने का एक चोर रास्ता भी है, लेकिन मेरे यहाँ अचानक नाजिल होने पर अब इन्हें बताना ही पड़ेगा। चलो मैं बता देता हूँ, ये जो तुम्हारे सरहाने एक बूढ़े की तस्वीर लगी हुई है, इसके पीछे चोर रास्ता है और ये दीवार रिवॉल्विंग है। मैं इसी दीवार से टकरा कर परवाज करता हुआ तुम्हारे बिस्तर पर आया हूँ। फटावा ने अनजान बनकर हैरानी से पूछा, क्या इस दरवाजे के पीछे चोर रास्ता है? ताजुब है, मैं यहाँ का मालिक हूँ और आज तक मुझे ये बात मालूम ना हो सकी। मुझे यकीन नहीं आता, मैं खुद देखूंगा कि ये दीवार किस तरह घूम कर खुलती है। वो रिवॉल्वर को जेब में रखकर तेज़ी से चलता हुआ दीवार के पास गया। इसके पीछे आर्थर और मोइसोमोटो भी गए। फिर वो लोग दीवार को इधर से उधर धक्के देकर खुफिया दरवाजे को तलाश करने लगे। मैंने कर्नल जोशोहू की तस्वीर को देखा जिसकी दो आंखों की जगह दो सुराख थे। मैंने इन्हीं सुराखों से झांक कर इस कमरे को दरियाफ्त किया था। फिर मैं भी अपनी जगह से उठकर इसी दीवार के पास आया और इसके रिवॉल्विंग दरवाजे को तलाश करने लगा, लेकिन यहाँ से वहाँ तक वो एक ठोस दीवार थी। वो सब मुझे घूर कर देखने लगे। सुजुको सोच रही थी कि जब वो दीवार ठोस है तो मैं इस कमरे में कहाँ से टपक पड़ा, लेकिन दूसरों के दिमाग क्या सोच रहे थे ये मैं अच्छी तरह समझ रहा था। वो सब कुछ जानते हुए भी तंजी अंदाज में देख रहे थे, क्योंकि मैं वहाँ एक चोर दरवाजे की मौजूदगी का सबूत नहीं दे सका था। फटाबा ने गुर्रा कर कहा, मिस सुजुको को दहशत ज़दा करना चाहते हो कि इस कमरे में आने का कोई रास्ता भी है? तुम सीधी तरह नहीं बताओगे कि इस कमरे में किस तरह आए हो? उसने फिर जेब से रिवॉल्वर निकाल लिया। मैंने इसकी जानब देखते हुए हक्कारत से कहा, तुम बार बार मुझे ये खिलौना क्यों दिखा रहे हो? साफ बात यह है कि मैं इसी दीवार से निकल कर आया हूँ। अगर यकीन नहीं आता तो समझ लो कि मैं कोई जादूगर हूँ और अपने काले अमल से पथरीली दीवारों के आर पार चला आता हूँ। फटाबा वगैरह के दिमाग में ये सवाल कुलबुला रहा था कि आखिर मैं इस चोर रास्ते तक कैसे पहुँच गया। ये सवाल रूथ ने मुझसे किया। मैंने जवाब दिया, रूथ डार्लिंग, तुम्हारे बूढ़े बाप की मेहरबानी से मैं इस अंधे रास्ते पर पहुंच गया था। क्या वो बूढ़ा पोपले मुंह वाला तुम्हारा बाप नहीं है?
आर्थर ने गुस्से से आगे बढ़ते हुए कहा, तुम मेरे डैडी का मजाक उड़ा रहे हो? वो पोपले नहीं है। इस बुढ़ापे में भी इनके तमाम दांत मौजूद हैं। मैंने तंजिया अंदाज में कहा, तुमने अपने डैडी से एक सदी पहले मुलाकात की होगी। अब अच्छे बच्चे की तरह अपने बाप से जाकर मुलाकात करो, इनके सारे दांत झड़ गए हैं और तुम ऐसे गुस्से से मेरी तरफ ना बढ़ो, ऐसा ना हो कि तुम्हारे दांत भी झड़ जाएं। फटाबा ने आर्थर का बाजू पकड़कर उसे हटाते हुए कहा, तुम पीछे हट जाओ, ये इस तरह नहीं मानेगा। इसे मैं अपने कमरे में ले जाकर पूछूंगा। जोथनसू, अगर तुम जिंदा रहना चाहते हो तो इस रिवॉल्वर के साथ चुपचाप चलते रहो, अपने दोनों हाथ अपने सर के पीछे रख लो। मैंने अपने दोनों हाथ सर के पीछे रख लिए, फिर इसके आगे आगे चलता हुआ दरवाजे की तरफ जाने लगा। सुजुको जल्दी से दरवाजे के आगे आकर रास्ता रोकती हुई बोली, ठहर जाओ, पहले मेरी रिहाइश का इंतजाम करो, मैं इस कमरे में तन्हा नहीं रहूंगी। फटाबा ने चंद लम्हे सोचने के बाद कहा, ठीक है, तुम रूथ के साथ चली जाओ, उसके साथ रात गुजार लो। सुजुको दरवाजे के पास से हट गई। मैं फटाबा के हुक्म के मुताबिक इसके आगे आगे चलता हुआ एक कॉरिडोर से गुजरने लगा। बाकी तमाम लोग पीछे रह गए थे। वो तन्हा मुझे रिवॉल्वर की जद पर ले जा रहा था। इस अकेले से निपटना कोई बड़ी बात न थी। सुजुको दरवाजे के पास से हट गई। मैं फटाबा के हुक्म के मुताबिक इसके आगे आगे चलता हुआ एक कॉरिडोर से गुजरने लगा। बाकी तमाम लोग पीछे रह गए थे। वो तन्हा मुझे रिवॉल्वर की जद पर ले जा रहा था। इस अकेले से निपटना कोई बड़ी बात न थी। वैसे फटाबा को अपनी ताकत और फिर फुर्तीलेपन पर बड़ा नाज था। वो चार फीट का बोना रिवॉल्वर के बगैर भी मुझे जेर करने के दाव पे जानता था। मेरे लिए तो इतना ही काफ़ी था कि मैं इसके ज़हन को ज़रा सा झटका देता। इस वक्त तक हम ग्राउंड फ्लोर के तारीख हाल में पहुंच गए थे। अब इस हाल में दो मोमी शमें रोशन थी। मैं जीने की तरफ बढ़ने लगा तो इसने ललकार कर कहा, ठहरो, इधर नहीं उधर चलो। मैंने कहा, पहले मैं ऊपर मिस रेनी की खैरियत मालूम करने जाऊंगा, तुम रिवॉल्वर दिखाकर फजूल धमकी ना दो। अच्छा, तो तुम ये जताना चाहते हो कि इस रिवॉल्वर से तुम्हारा कुछ नहीं बिगड़ेगा? ठीक है, मैं इस रिवॉल्वर को यहाँ रख देता हूँ। जिस मेज़ पर मोमी शमें रोशन थी वहाँ उसने रिवॉल्वर को रखते हुए कहा, ये यहाँ रखा हुआ है, मैं पीछे हट जाता हूँ। अगर तुम ये रिवॉल्वर उठा सको तो फिर ये तुम्हारा हो जाएगा और तुम ऊपर जाकर रेनी से भी मिल सकोगे। ये कहकर वो तकरीबन तीन कदम पीछे चला गया। फिर किंग फू आर्ट की नुमाइश करने के लिए अपने हाथ पाँव के मुख्तलिफ जाविये बनाने लगा। इस वक्त वो बोना शैतान बहुत ही ख़तरनाक नज़र आ रहा था और मैं इसके दिमाग को पढ़ चुका था। वह जापानी मार्शल आर्ट का ब्लैक बेल्टर है। इस वक्त मैंने इसकी प्लानिंग समझ ली कि जब मैं आगे बढ़कर रिवॉल्वर की तरफ हाथ बढ़ाऊंगा तो वो किस तरह मेरी तरफ छलांग लगाएगा। फिर मेरी गर्दन को दोनों टांगों में फंसा कर मुझे वहां से उल्टा कर रिवॉल्वर से दूर ले जाएगा। इसके बाद हेडलॉक के जरिए मेरे बारह बजा देगा। जोथनसू, क्या सोच रहे हो? रिवॉल्वर तुमसे सिर्फ एक कदम के फासले पर है, आगे बढ़ो, इसे उठा लो। पहले तो मैंने ज़रा हिचकिचाहट का मुजाहिरा किया। इसके किंग फू के पंतीरे देखकर खौफजदा होने की एक्टिंग की। फिर रिवॉल्वर की तरफ मैंने कदम बढ़ाया और ठीक इसी वक्त मैं इसके दिमाग में भी बैठा हुआ था, इसलिए मैं इसकी एक एक जुम्बश को समझ सकता था। वो बिजली किसी तेज़ी से फ़ज़ा में उछल कर मेरी गर्दन में टांगों की कैंची डालने आया। इसका निशाना बिल्कुल दुरुस्त था, लेकिन मैंने झुकाई देकर दोनों हाथों से उसे अपनी पुश्त की जानब चलता कर दिया। फिर इससे पहले कि वो दोबारा फर्श से उठता, मैंने फुर्ती से रिवॉल्वर को उठाया, फिर जलती हुई शमों को फूंक मारकर बुझा दिया। अब हाल में गहरी तारीकी छा गई थी। हाथ को हाथ सुझाई नहीं दे रहा था। वो फर्श से उठता हुआ अपने कपड़ों से गर्द झाड़ता हुआ मुझे गालियां दे रहा था। मैंने कहा, गालियां ना दो वरना मैं गोली चला दूंगा। वो घबरा कर चुप हो गया, मगर इसकी सोच गालियां बक रही थी और वो आहिस्ता आहिस्ता शमादान की तरफ अंदाजे के मुताबिक बढ़ रहा था। मैंने फिर उसे धमकी दी, बोने शैतान, मैं अंधेरे में भी देख सकता हूँ। तुम मेज़ की तरफ बढ़ रहे हो, क्या इरादा तुम्हारा? शायद तुम वो शमादान उठाकर मेरी आवाज़ की सिमत हमला करना चाहते हो। वो ठुठक कर खड़ा हो गया। मैंने उसे हुक्म दिया, आप जीने की तरफ बढ़ो और रेनी के कमरे की तरफ चलो। वो फ़ौरन ही पलट कर जीने की तरफ जाने लगा। उसके दिमाग ने उसे समझाया था कि वो रोशनी में कि वो रोशनी में पहुंचकर मुझसे दो दो हाथ कर सकेगा और मुझे रेनी के कमरे तक पहुंचने नहीं देगा। वो आगे आगे जीने पर चढ़ रहा था और मैं हाथ में रिवॉल्वर लिए इसके पीछे था। मैंने इसकी सोच में कहा, अगर मैं जोतन सू को रेनी के कमरे तक ले जाऊं तो क्या हर्ज है? उसकी सोच ने कहा, हाँ ये कैसी बात मैं सोच रहा हूँ, मैं इस कमबख्त को इस कमरे में कैसे ले जा सकता हूँ? रेनी तो अब वहाँ नहीं होगी। दिमाग यक बयक कितनी ही सोचों की अमाजगाह होता है। इंसान एक बात सोचते वक्त ठीक उसी लम्हे अपनी किसी दूसरी हरकत के मुतल्लिक भी सोचता है। ठीक इसी लम्हे उसने मुझे दुलती झाड़ने की बात सोची। मैंने इसकी सोच को पढ़ते ही संभलने की कोशिश की, लेकिन वो गज़ब का फुर्तीला था। मेरे संभलते संभलते भी उसने एक हाथ बड़ी फुर्ती से जीने पर टेका और गधे की तरह पीछे से एक लात झाड़ दी। वो ठोकर मेरे मुंह पर पड़ी थी। मैं अपना तवाज़न न संभाल सका और पीछे की तरफ उलट कर जीने पर लुढ़कता हुआ नीचे की तरफ जाने लगा। नीचे हाल के गर्द आलूद फर्श पर पहुंचकर मुझे संभलने का मौका मिला। अगरचा सख्त चोटें आई थीं, लेकिन रेनी को बचाने के ख्याल से मैं तकलीफ बर्दाश्त करता हुआ जल्दी से उठकर खड़ा हो गया। इस वक्त तक फटाबा पहली मंजिल के रोशन हिस्से में पहुंच चुका था। मैं जल्दी जल्दी जीने चढ़ने लगा। रिवॉल्वर अब तक मेरे हाथ में दबा हुआ था, लेकिन मैं फायर करके दूसरों को अपनी तरफ मुतवज्जा नहीं करना चाहता था। जब मैं ऊपरी मंजिल पर पहुंचा तो वह नज़रों से उझल हो चुका था। जिस्मानी तौर पर इसका ताकुब करना ज़रूरी नहीं था, क्योंकि मेरी सोच इसका ताकुब कर रही थी। मैं तेज़ी से चलता हुआ रेनी के कमरे तक पहुंचा। वो इसी कमरे में मैं दरवाज़ा खोलकर अंदर आया। पलंग पर रेनी का लिबास तार तार नजर आ रहा था, मगर रेनी वहाँ नहीं थी। मैं तेज़ी से दौड़ता हुआ दीवार से लगी एक अलमारी के पास पहुंचा, क्योंकि फटाबा इसी अलमारी के अंदर गया था। मैंने अलमारी को खोलकर देखा तो वो खाली थी। दूसरों के लिए ये जादूगरी का तमाशा होता, कि वह अलमारी के अंदर पहुंचकर कैसे गायब हो गया, लेकिन मैं इसके एक एक अमल को पढ़ता हुआ इसका पीछा कर रहा था। लिहाजा जब मैंने अंदर पहुंचकर अलमारी के दरवाजे को बंद की तो उसके बंद होते ही अलमारी के साथ लगी हुई दीवार दरवाजे की तरह खुल गई। मैं बेखौफ होकर इस दीवार से गुजर कर फिर एक तारीख खुफिया रास्ते पर पहुँच गया। फिर वही कब्र की तारीकी थी। मैं अपने आप को नहीं देख सकता था। फिर इस तारीकी में फटाबा कैसे नजर आता? वो इस अंधेरे में कहीं से भी आकर हमला कर सकता था, बशर्ते कि इसके पास उल्लू के दीदे होते। अलबत्ता मैं अंधेरे में भी सोच की किताब पढ़ सकता था और मुझे इत्मीनान था कि कला की इस अंधी गली में फटाबा मुझसे बहुत दूर है। वो अलमारी के खुफिया रास्ते से यहाँ आने के बाद दाएं सिमत गया था। मैं भी उसी तरफ बढ़ने लगा। रास्ता पहले जैसा था, दोनों तरफ पथरीली दीवारें इस्तादा थीं और सामने का रास्ता बतदरीज नशेब की तरफ जा रहा था। आगे बढ़ते बढ़ते मैं फटाबा को छोड़कर रेनी की खबर लेने लगा। उसके बिस्तर पर पड़ा हुआ फटा लिबास बता रहा था कि इसके साथ अच्छा सलूक नहीं किया गया है। मैं चलते चलते एक जगह ठहर गया। दीवार से टेक लगाकर रेनी के दिमाग को अच्छी तरह टटोलने लगा, क्योंकि वो होश की दुनिया में नहीं थी, कहीं बेहोश पड़ी हुई थी। एक ज़बरदस्त तूफान इसके दिमाग से गुजर चुका था। ऐसे वक्त इंसान बेहोश होकर ज़रा देर के लिए पुरस्कून हो जाता है। मैं इसके ख्वाब दीदा दिमाग में ऐसी कमज़ोर सोच को पढ़ रहा था जो वाज़ेह तौर से समझ नहीं आ रही थी। जिस तरह ज़रे बड़बड़ाहट होती है, वाज़ेह तौर से सुनाई नहीं देती, इसी तरह इसकी सोचें गड़बड़ हो गई थी। मैं आहिस्ता आहिस्ता इन सोचों को तरतीब देने लगा। हौले हौले उसे पुकारने लगा, रेनी, रेनी तुम खुद को, रेनी, रेनी तुम खुद को गुम कर देने के बावजूद मेरी आवाज़ सुन रही हो। बो, बोलो रेनी बोलो। तुम्हारे दिमाग के सन्नाटे में सिर्फ मेरी आवाज़ गूंज रही है और तुम सुन रही हो। थोड़ी देर के बाद इसके होंठ लर्जने लगे। फिर वो डूबती हुई आवाज़ में बोली, हाँ मैं सुन रही हूँ। तुम कौन हो? मैं तुम्हारा हमदर्द हूँ। मुझे बताओ तुम पर क्या गुजरी है? वो एक बीमार की तरह बड़ी नकाहत से बोलने लगी। वो आया था। जब मेरे कमरे से जोतनसू चला गया तो मैंने दरवाजे को अंदर से बंद कर दिया। मुझे इत्मीनान था कि इस बंद कमरे में कोई नहीं आ सकेगा। मैंने सोचा कि जोतनसू की वापसी तक मैं अपने कपड़े सूटकेस से निकाल कर अलमारी में रखूंगी। इस ख्याल से मैं अलमारी के पास आई, लेकिन इसके दोनों पट खोलते ही मुझ पर ऐसी दहशत तारी हुई कि एकदम जैसे कुव्वत गोयाई ख़त्म हो गई है। मैं पूरी कुव्वत से चीखना चाहती थी मगर हलक से आवाज़ नहीं निकल रही थी। तुमने अलमारी के अंदर किसी को देखा था? मैंने सोच के ज़रिए से टोक दिया। हाँ, अलमारी के अंदर वो खड़ा था जो डेढ़ सौ साल पहले इस कला की हरामजादी से इश्क करता था। तुम किस हरामजादी की बात कर रही हो? वही जिसकी तस्वीर मेरे कमरे की दीवार पर लगी है। रोथ ने इसका नाम सोनिया बताया था। मेरे सामने अलमारी के अंदर इसी सोनिया का आशिक फरहाद अली तैमूर खड़ा हुआ था। मैं अपनी खोपड़ी सहलाने लगा। रेनी को यह दास्तान सुनाई गई थी कि मैं फरहाद अली तैमूर डेढ़ डेढ़ सौ साल से अपनी महबूबा सोनिया के लिए इस वीरान कला में भटक रहा हूँ। यही वजह है कि रेनी इस वक्त किसी फरहाद अली को अचानक अपने सामने देखकर दहशत ज़दा हो गई थी, क्योंकि वो इसकी महबूबा सोनिया के कमरे में खड़ी हुई थी, जबकि भटकने वाले आशिक के सामने रेनी को नहीं, इसकी महबूबा को होना चाहिए था। रेनी बड़बड़ा रही थी। फिर फरहाद अलमारी से बाहर आ गया और मुझे सोनिया कहकर अपनी आगोश में बुलाने लगा। मैं कहना चाहती थी कि मैं इसकी सोनिया नहीं हूँ। वो दीवार पर लगी हुई अपनी महबूबा की तस्वीर को क्यों नहीं देखता? मैं इससे मुख्तलफ हूँ, मैं रेनी हूँ, मगर मेरे हलक से आवाज़ नहीं निकल रही थी। मैं घबरा कर पीछे हट गई, लेकिन उसने लपक कर मुझे पकड़ लिया। उफ, कैसी फौलादी गिरफ्त थी। जी चाहता था कि इस गिरफ्त में पिघल जाऊँ, मगर दिल में ये दहशत थी कि वो डेढ़ सौ साल पहले का मुर्दा है और मेरे अंदर जिंदा जज्बात हैं। मुझे एक मुर्दे से दूर भागना चाहिए। मैं खौफ के मारे खुद को इसकी गिरफ्त से छुड़ाने की जद्दोजहद करने लगी। वो मेरे बदन से लिबास को नोच रहा था, बड़ी ज़्यादतियाँ कर रहा था। मैं ज़रा सी देर में भूल गई कि वो मुर्दा है। वो अपने दांतों की नुमाइश करते हुए मुस्कुरा रहा था। इन दांतों को देखकर मुझे इस फिल्म का ड्रैकुला याद आ गया। अगरचा मुर्दा फरहाद के दांत बड़े बड़े डरावने नहीं थे, ताहम वो नशावर थे। उसने बड़ी मोहब्बत से मेरी गर्दन पर झुक कर दांतों से हौले से काट लिया। इसके बाद तो मैं नशे के अजीब जहान में पहुंच गई। मुझे कुछ होश नहीं रहा कि मैं कहाँ हूँ। रेनी इतनी देर तक बड़बड़ाते रहने के बाद तकरीबन होश में आ गई थी। मैं इसे पूछना चाहता था कि इस वक्त वो कहाँ है, मगर वो आंखें खोलकर खुद ही हैरानी से सोच रही थी, मैं कहाँ हूँ? मेरे चारों तरफ अंधेरा क्यों है? एक कमरे में तो बिजली की तेज रोशनी थी। वो आहिस्ता आहिस्ता उठकर बैठने लगी। उसका सर घूम रहा था, जैसे बहुत ज़्यादा पी लेने के बाद अब नशा टूट रहा हो। फिर वो बड़बड़ाने लगी, क्या मैं कब्र के अंधेरे में हूँ? फरहाद तुम कहाँ हो? मेरे पास आओ, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती। आओ, मुझे डेढ़ सौ साल पीछे ले जाओ, मैं तुम्हारे लिए दुनिया छोड़ दूंगी। वो कमबख्त बनास्पति फरहाद की दीवानी हो गई थी। इस तारीकी में इसके प्यार के अंदाज को सोच रही थी और इसके दांतों के लम्स को याद करके तड़प रही थी। उसकी सोच से पता चला कि इस बहरूपिये फरहाद के दांत जहरीले नशे का सरचश्मा थे, नशा की मेराज तक पहुंचा देते थे। रेनी को अब इस नशे का चस्का पड़ गया था। मैंने इसकी सोच में कहा, ये मुझे क्या हो गया है? मैं एक जिंदा औरत हूँ, मुझे एक मुर्दे से मोहब्बत नहीं करनी चाहिए। उसकी ज़िद्दी सोच ने कहा, नहीं, वो मोहब्बत का देवता है, उसकी आगोश में मोहब्बत का नशा है। अगर वो कब्र की तारीकी से उठकर आता है तो मैं भी मरकर इसकी आगोश में दफन हो जाऊंगी। मैंने फिर इसकी सोच में समझाया, मैं जिंदा हूँ और होशमंद हूँ, मैं अपनी दुनिया के लोगों से प्यार करूंगी और मैं जोतनसू से मोहब्बत करती हूँ। उसने चिल्ला कर जोतनसू को ज़बरदस्त गाली दी और अपना सर पीट पीट कर कहने लगी कि इसके दिल में मुर्दा फरहाद के सिवा किसी के लिए जगह नहीं है। अगर इसके दिमाग ने फरहाद के खिलाफ कुछ कहा तो अपना सर फोड़ लेगी। फिर वो अपनी जगह से उठकर फरहाद को पुकारती हुई तारीकी में भटकने लगी। उसे बार बार ठोकरें लग रही थीं, जैसा कि नशे की दीवानगी में लगती रहती हैं। वो कभी इधर और कभी उधर दीवारों से टकरा रही थी। फिर वो इसी तरह चकराती और भटकती हुई वापस इसी बिस्तर पर आकर गिर पड़ी। अब रेनी के पीछे सर खपाना फजूल था। वो ऐसे ही वक्त काम आ सकती थी जब वो ड्रैकुला फरहाद उसे दोबारा नशे की आगोश में सुलाने आता।
उसी वक्त मैं रेनी के ज़रिए इस शैतान के दिमाग तक पहुँच सकता था। मैंने इसे राब्ता ख़त्म करने के बाद आँखें खोल दी। मैं उसी चोर दरवाजे की तारीकी में दीवार से लगा खड़ा था। पता नहीं कितना वक्त गुजर चुका था। मैंने फटाबा की खबर ली तो मालूम हुआ कि अब वो इस चोर रास्ते से निकल चुका था और अपने कमरे में बैठा आर्थर को बता रहा था कि किस तरह मैंने इसका खाना ख़राब किया है। और मुझे काबू में न किया गया तो हो सकता है इस कला की खराबी हो जाए। आर्थर ने मुझसे झिलाते हुए कहा, मिस्टर फटाबा, मैंने पहली नज़र में पहचान लिया था कि जोथनसु खतरनाक आदमी है। अब मैं यकीन से कहता हूँ कि ये इंटेलिजेंस का आदमी है। बड़ी मक्कारी से रेनी का दोस्त बनकर आया है। आइए अब उसे ढूंढ कर ठिकाने लगाना ही होगा। ठहरो, फटाबा ने कहा। मेरा रिवॉल्वर उस कमबख्त के खत लग गया है, इसलिए मैं अपनी जान बचाकर चला आया। फ्री स्टाइल का मौका मिलता तो उसकी हड्डियाँ तोड़ कर रख देता। अच्छा जाओ, राइफलें लेकर आओ। अब वो राइफलें लेकर मेरी तलाश में आने वाले थे। मैं आगे बढ़कर इस खुफिया रास्ते से निकलने का कोई दरवाज़ा ढूँढने लगा। मेरे दाएँ बाएँ जो दीवारें थीं, मैं इन्हें ठोक बजाकर और ज़ोर से धक्का लगाकर देखता जा रहा था। थोड़ी दूर जाते ही अचानक ही परों के फड़फड़ाने की आवाज़ सुनाई दी। एक चमगादड़ मेरे सर के ऊपर से उड़ती चली गई। चमगादड़ की मौजूदगी बता रही थी कि वह खुफिया रास्ता कला के बाहर भी ले जाता है। वो चमगादड़ यकीनन बाहर से उड़ती हुई आई होगी। वो फिर परों को फड़फड़ाती हुई मेरे सर के ऊपर से गुजर गई। मैंने दूर होने वाली आवाज़ की सिमत देखा तो सामने ही दो सुलगती हुई आँखें नज़र आईं। पहले तो मैं यही समझा कि वो फरेब नज़र है, क्योंकि इससे पहले मैं आँखों की तरह बने हुए दो सुराखों को देख चुका था। वो भी सुराख हो सकते थे और इनके पार यकीनन कोई कमरा होगा। मैंने करीब से देखने के लिए आगे बढ़ा। इसी वक्त मेरी आँखों के सामने तारे नाच गए। एक ज़बरदस्त घूंसा मेरे मुँह पर पड़ा। मैं लड़खड़ाता हुआ पीछे की तरफ़ जाकर फर्श पर गिर पड़ा। इस फौलादी मुक्के ने मुझे समझा दिया था कि हमला करने वाला कोई हैवी वेट बॉक्सर है। वो इस गहरी तारीकी में मुझे बड़ी आसानी से देख रहा था। फर्श पर मैं जहाँ गिरा था, ठीक इसी जगह उसने मुझ पर छलांग लगाई, लेकिन अब मैं इसकी सुलगती हुई आँखों को देखकर इसकी हरकत को समझ सकता था और इसके इरादे को समझते ही मैंने करवट बदल ली। एक जगह से दूसरी जगह लुढ़क। नतीजा ये हुआ कि वो फर्श पर ऊंधे मुँह गिर पड़ा। यकीनन उसे सख्त चोटें आई होंगी, लेकिन इसकी कुव्वत बर्दाश्त हैरत अंगेज थी। उसके मुँह से उफ तक न निकली। मैं उछल कर खड़ा हो गया, चूँकि वो ऊंधे मुँह फर्श पर गिरा था, इसलिए इसकी आँखें नज़र नहीं आ रही थी। दूसरे लफ्ज़ों में वो नज़र नहीं आ रहा था। मैंने अंदाजे से उसे एक ठोकर मारी। दूसरे ही लम्हे में अपनी टांग पकड़कर कराहने लगा, क्योंकि मैंने सामने दीवार को ठोकर मार दी थी। वो वहाँ मौजूद नहीं था। इसी वक्त पीछे से मेरी गर्दन कराटे का एक ज़ोरदार हाथ पड़ा। मैं तिल मिलाकर दूसरी तरफ़ पलट गया। बाद में पता चला कि वो अपनी आँखों पर, बाद में पता चला कि वो अपनी आँखों पर हाथ रख लेता था ताकि वो सुलगती हुई आँखें इसकी निशानदेही न कर सकें। मैं तारीकी में आँखें फाड़ फाड़ कर इधर उधर देखने लगा। जब अंधेरे में आँखें काम नहीं करती तो फिर अंधेरे में हाथ आगे बढ़ाकर टटोला जाता है। मैंने उसे ढूँढने के लिए अपना एक हाथ आगे बढ़ाया।
एक लम्हे के लिए वो सुलगती हुई आंखें नजर आईं। दूसरे ही लम्हे उसने मेरा हाथ खींच कर जूडो का दाव मारा। मेरे कदम उखड़े और मैं फ़ज़ा में उछलता हुआ दूसरी तरफ जाकर पुख्ता फर्श पर गिर पड़ा। मुझे यूं लगा जैसे मेरी रीढ़ की हड्डी टूट गई। चंद लम्हों तक उठने की सकत न रही। ये बराबर का मुकाबला नहीं था। वो तारीकी में मुझे देखकर हमले कर रहा था और जब मैं उसे देखना चाहता था तो वो अपनी सुलगती हुई आंखों को छुपा लेता। यह कोई मर्दानगी नहीं थी। अगर ऐसे वक्त मैं तन्हा मर्दानगी दिखाने की हमाकत करता तो इसी कला में कहीं दफन कर दिया जाता। लिहाजा इन चोर हमलों से बचने के लिए मैंने फ़ौरन रिवाल्वर निकाल लिया। वो मेरी तरफ बढ़ रहा था। रिवाल्वर देखते ही दूसरी तरफ पलट गया। फिर इसके भागते हुए कदमों की आवाज़ सुनाई दी। मैंने ललकार कर कहा, रुक जाओ वरना गोली मार दूंगा। ये कहते ही मैंने फायर कर दिया। अंधेरे में एक शोला लपका। शोले की लम्हाती रोशनी में दूर खुफिया रास्ते का मोड़ नजर आया। वो इस मोड़ पर गायब हो चुका था। फायरिंग की आवाज़ इस मकबरे में थोड़ी देर तक गूंजती रही, फिर खामोशी छा गई। मैं फर्श पर से उठकर अपनी कमर सीधी करने लगा। इस अंधेरे के शैतान का पीछा करना मुनासिब नहीं था। वो इस तारीकी में छुप कर मेरे रिवॉल्वर पर हाथ साफ कर सकता था। अगर इसका दिमाग मेरे बस में होता तो मैं इसी वक्त से मालूम कर लेता कि वो भागता हुआ कहाँ गया है। थोड़ी देर तक सोचते रहने के बाद मैंने फटाबा के दिमाग को टटोल कर देखा। इसके साथ आर्थर और मोइसमोटो थे। तीनों के पास राइफलें थीं और वो मेरी तरफ आने के लिए एक चोर दरवाजे की तरफ बढ़ रहे थे। इसी वक्त वो चोर दरवाज़ा खुद ब खुद खुल गया। इन तीनों ने चौंक कर राइफलें सीधी कर ली। उनका ख्याल था कि मैं इनसे टकराने के लिए पहुंच गया हूँ। हाँ, मैं इनके सामने पहुंच गया था, लेकिन वो मैं नहीं था। उनके सामने नकली फरहाद खड़ा हाँप रहा था। मोइसमोटो ने राइफल की नाल को झुकाते हुए कहा, क्या मुसीबत है, ऐसे देखकर दिल यूं दहलता है जैसे सचमुच फरहाद सामने आ गया हो। अरे कहाँ से भागा आ रहा है? आर्थर ने आगे बढ़कर बनास्पति फरहाद को मुखातिब किया, क्या रेनी के साथी जोतनसू से तुम्हारा सामना हुआ था? वो इस बात में सर हिलाकर एक गूंगे की तरह इशारों में बताने लगा कि मुझसे मुकाबला हुआ था। फिर मैंने इस पर फायर किया तो उसे भागना पड़ा। फटाबा ने कहा, आर्थर अपनी इस जहरीली बला से कहो कि जुबान से बातें करे। जब ये गूंगा नहीं है तो इशारों की जुबान में क्यों बोलता है? आर्थर ने कहा, मिस्टर फटाबा, मैं आपसे पहले भी कह चुका हूं कि हम अपने इस आदमी को फरहाद अली की टेलीपैथी से महफूज रखना चाहते हैं। आप उसे नाकाबिले बर्दाश्त अजियतें पहुंचाए तब भी ये मुंह से आवाज़ नहीं निकालेगा। फटाबा ने कहा, लेकिन फरहाद के मौजूदा रिकॉर्ड के मुताबिक इसकी टेलीपैथी की सलाहियतें ख़त्म हो चुकी हैं। अब इसे मोहतात रहना क्या ज़रूरी है? ज़रूरी है, बल्कि दानिशमंदी है। फरहाद के दिमाग को शौक पहुंचाया गया था। इस बात का इम्कान है कि इसकी याददाश्त वापस आ जाए, लिहाजा इसकी तरफ से मोहतात रहना चाहिए। लानत हो फरहाद पर। इससे पूछो कि जोथन सू से इससे पूछो कि जोथन सू से जब मुकाबला हुआ तो, तो इसने अपने जहरीले दांत क्यों इस्तेमाल नहीं किए? मिस्टर फटाबा, आप कैसी बातें कर रहे हैं? जोथन सू के पास आपका रिवॉल्वर है। रिवॉल्वर की मौजूदगी में अपने दांतों से हमला करने का मौका नहीं मिला होगा। इसकी आदत है, पहले ये दुश्मनों से जोर आजमाई करता है, नाकामी की सूरत में दांतों से हमला करने पर मजबूर होता है। इनकी बातें सुनकर मैंने खुदा का शुक्र अदा किया। अगर मैं जवामर्दी के ज़ोम में रिवॉल्वर ना निकालता तो वो किसी मौका पर अपने जहरीले दांत ज़रूर इस्तेमाल करता। मैंने अब तक कभी सुना था न देखा था कि किसी इंसान के दांत जहरीले हैं।
इस जहरीले आदमी के मुतल्लिक मालूमात हासिल होना ज़रूरी था। ये बात समझ में नहीं आ रही थी कि इन जहरीले दांतों से रेनी की मौत वाक़ क्यों ना हुई। उसे सिर्फ जहरीला नशा हासिल हुआ था और वो मज़ीद नशे की तमन्ना कर रही थी। बहरहाल अभी वक्त नहीं था कि मैं आर्थर वगैरह के दिमाग को कुरेद कर उस जहरीले आदमी के मुतल्लिक मालूमात हासिल करता। वो लोग मुझे तलाश करते हुए इधर आ रहे थे। मैं फिर आसपास की दीवारों को ठोकते बजाते हुए आगे बढ़ने लगा। मेरा ख्याल था कि वो लोग खुलने वाली दीवारों को किसी तरह लॉक कर देते हैं, इसलिए मुझे रिवॉल्विंग दीवार का दरवाज़ा नहीं मिल रहा था। कुछ दूर जाने के बाद मेरा ख्याल गलत साबित हुआ। एक जगह मैंने दीवार को धक्का दिया तो वो अंदर की तरफ खुलती चली गई। मेरे सामने एक रोशन कमरा था। मुझे फ़ौरन ही अंदर जाना चाहिए था, लेकिन मैंने ज़रा देर कर दी। नतीजा ये हुआ कि इस रिवॉल्विंग दीवार का दूसरा हिस्सा घूमकर मेरे पीछे आया। मुझे ज़ोर का एक धक्का लगा और मैं लड़खड़ाता हुआ सामने पलंग पर आकर गिर पड़ा। पलंग पर सोने वाली को मुझसे धक्का लगा तो वह नींद में कसमसा कर बोली, ओह रोथ, ये क्या हरकत है? मुझे आराम से सोने दो। बड़ा आरामदेह बिस्तर था। सुजुको दूसरी तरफ करवट लिए लेटी हुई थी। जी मैं आया किसी ख्वाब दीदा हुस्न की छाँव में सो जाऊँ, मगर फूल के साथ जो कांटे होते हैं वो मेरी तरफ बढ़ते चले आ रहे थे। मैं फटाबा के दिमाग में बैठा समझ रहा था कि वो मुझे किस तरह तलाश कर रहे हैं। इस खुफिया रास्ते में जितने दरवाजे थे वो इन सबको खोलकर देखते चले आ रहे थे। मैंने सुजोको पर एक मैंने सुजोको पर एक हसरत भरी नज़र डाली, फिर पलंग से उतरकर इसी रिवॉल्विंग दीवार के पास आकर खड़ा हो गया। एक मिनट के बाद ही फटाबा उस जहरीले आदमी और आर्थर के साथ इस दीवार के पीछे आकर रुक गया था। उसने आर्थर से कहा, इस दीवार के पीछे रूथ का कमरा है, हमें यहाँ भी देख लेना चाहिए। यह कहते ही उसने रिवॉल्विंग दीवार को धक्का दिया। दीवार दरवाजे की सूरत में घूमने लगी। मैं भी इसके एक हिस्से के साथ घूमता हुआ खुफिया रास्ते में पहुंचा और वो तीनों दरवाजे के दूसरे हिस्से के साथ चलते हुए कमरे में पहुंच गए। अब इस कमरे में सुजुको तन्हा बेखबर सो रही थी। वो तीनों दबे कदमों चलते हुए पलंग के नीचे और अलमारी के पीछे मुझे ढूंढने लगे कि वह जहरीला आदमी सुजुको के हुस्न शबाब को ललचाई हुई नज़रों से देख रहा है। फटाबा फौरन इसके सामने दीवार बनकर खड़ा हो गया। आर्थर इस जहरीले आदमी को समझाने लगा, ये लड़की तुम्हारे लिए नहीं है, ये यरगमाल के तौर पर लाई गई है। अगर तुम इसे हाथ लगाओगे तो हमारे मिशन को नुकसान पहुंचेगा। चलो यहाँ से वापस चलो। आर्थर उसे खींचता हुआ रिवॉल्विंग दीवार तक ले आया, मगर वो जहरीली हवस भरी नज़रों से मगर वो जहरीली हवस भरी नज़रों से सुजुको को देखे जा रहा था। आर्थर सोच रहा था, मुझसे बड़ी भूल हुई। मेजर यामागुची ने सख्ती से ताकीद की थी कि सुजुको को इस जहरीले बला की नज़रों में ना आने दे। मैंने तो सुजुको को इसे छुपा रखा था, मगर ये भूल गया था कि रूथ इस लड़की को अपने कमरे में ले आई। अब सुजुको को इस कमरे से भी हटाना होगा। ये सोचते इसने रिवॉल्विंग दीवार को धक्का दिया। वो दीवार घूमने लगी। मैं इसके एक हिस्से के साथ चलता हुआ कमरे में आया। वो तीनों दूसरे हिस्से के साथ चलते हुए खुफिया रास्ते में पहुंच गए। आर्थर ने परेशान होकर कहा, पता नहीं वो कमबख्त कहाँ जाकर छुप गया और इस चोर रास्ते कला के बाहर निकलने के रास्ते पर मोटो राइफल लिए बैठा है। फटाबा ने नगवारी से कहा, तुम्हारे इस बूढ़े हफ्ती बाप ने, तुम्हारे इस बूढ़े हफ्ती बाप ने जोथनसू को छुपा दिया होगा। आर्थर ने कहा, अब डैडी पागल हैं तो मैं इनका क्या इलाज कर सकता हूँ? फिलहाल मैंने इनके हाथ पाँव बांध कर अपने कमरे में कैद कर दिया है। कहीं ऐसा ना हो कि जोथनसू भटकता हुआ तहखाने में पहुंच जाए। चलो तहखाने में भी उसे तलाश कर लेते हैं। फटाबा ये कहकर तहखाने की तरफ जाने लगा। मैं फ़ौरन फटाबा के कदमों को गिनने लगा। बाईस कदम चलने के बाद वो बाएं तरफ मुड़ गया। मैं फ़ौरन ही फटाबा के कदमों को गिनने लगा। बाईस कदम चलने के बाद वो बाएं तरफ मुड़ गया, फिर वहां से सात कदम के फासले पर रुक गया। अब इसके हाथ बाएं तरफ की दीवार को टटोल रहे थे। उसे दीवार का एक पत्थर जरा सा हिलता हुआ महसूस हुआ। वो इस पत्थर को दीवार के अंदर धकेलने लगा। इसके साथ ही कदमों के पास फर्श का कुछ हिस्सा गिरगिराहट की आवाज़ के साथ अपनी जगह से हटने लगा। गिरगिराहट की आवाज़ ख़त्म हुई तो इसने टार्च की रोशनी में एक छोटे से जीने को देखा जो नीचे तहखाने में चला गया था। मैं बारी बारी फटाबा और आर्थर के दिमागों में झांक कर ये देखने लगा कि वो तहखाने के मुतल्लिक क्या सोच रहे हैं। इस सिलसिले में आर्थर अहम नजर आया। मैं इसके दिमाग से चिपक गया। वो सोच रहा था, जोथनसू को इस तहखाने का इल्म नहीं हो सकता। यहाँ तक पहुँचने का रास्ता आसान नहीं है, मैंने इसकी सोच में कहा। लेकिन यहाँ तक पहुँचना बिल्कुल ही नामुमकिन नहीं है। अगर जोथनसू यहाँ पहुँच जाए तो तो गज़ब हो जाएगा। यहाँ इस कमबख्त को हमारे जराइम के बहुत से सबूत मिल जाएंगे। मैंने इत्मीनान की एक लंबी सांस ली। इतनी भाग दौड़ के बाद अब सही मंजिल का पता मालूम हुआ था। अब वहां तक पहुंचने के लिए ज़रा सब्र की ज़रूरत थी। जल्दबाजी में वो जहरीला आदमी मेरे रास्ते की दीवार बन जाता। ये तो मालूम हो गया था कि इस खुफिया तंजीम को चलाने वाले ख़ास तौर से मेरे लिए ख़ास तौर से मेरे लिए इस जहरीले आदमी को पाल रहे थे। इसे गूंगा बनकर रहने की ट्रेनिंग दी गई थी। चोर रास्ते की तारीकी में वो एंटी डार्क लेंस आंखों पर चढ़ाए हुए था। आम हालात में भी उसकी आंखों पर आई लेंस रहता होगा ताकि मैं इसके दिमाग तक ना पहुंच सकूं। वो कौन लोग थे जो मेरी तरफ से इस कदर मोहतात थे? मुझे यामागुची वगैरह मेरे मुतल्लिक मुकम्मल सही मालूमात नहीं रखते थे। इन हालात में मैं यकीन से कह सकता था कि इस तंजीम के पीछे भी सुपर मास्टर का हाथ था। वही अच्छी तरह जानता था कि मेरी यादाश्त किसी भी वक्त वापस आ सकती है और मेरी टेलीपैथी की सलाहियतें दोबारा इसके लिए मुसीबतें पैदा कर सकती हैं। इसलिए वो मुझसे निपटने के लिए जहरीले आदमी जैसे न जाने कितने अलाकारों को मुझसे महफूज रहकर मुकाबला करने की ट्रेनिंग दे रहा था। पता नहीं वो मेरे खिलाफ महाज बनाकर और क्या क्या कर रहा होगा। फटाबा, आर्थर और वो जहरीला आदमी तहाना में मुझे तलाश करने लगे और फिर नाकाम होकर वापस आने लगे। तहाने के रास्ते को बंद करने के बाद फटाबा ने अचानक ही चौंक कर आर्थर से पूछा, क्यों आर्थर, तुम तो कहते थे कि तुम्हारा ये जहरीला आदमी सोनिया की तरह दुश्मनों की बू सूंघ कर उन पर हमले करता है, क्या अभी ये जोथनसू की बू को नहीं पा सकता?
आर्थर ज़रा सा हिचकिचाया, फिर कहने लगा, मैंने ये नहीं कहा था कि ये हर एक की बू सूंघ लेता है, ये ये सिर्फ़ औरतों का शैदाई है, सिर्फ़ उनकी बू के पीछे भागता है। फटाबा ने गुस्से से कहा, तुम बात बदल रहे हो, मुझे बेवकूफ़ बना रहे हो, मेरा क्या है, अगर सोनिया किसी तरह यहाँ मकारी से पहुंचेगी तो फिर इस जहरीले गूँगे की बू के पीछे लग जाएगी। आर्थर ने कहका लगाते हुए कहा, मिस्टर फटाबा, क्या तुम नहीं देख रहे हो कि ये फरहाद के रूप में है? सोनिया जैसे ही इसे फरहाद समझकर इसके करीब आएगी, ये पहले ही हल्ले में उसे जहरीले नशे की मेराज तक पहुंचा देगा। उनकी बातें सुनकर अचानक याद आया कि मैंने बहुत देर से सोनिया की खबर नहीं ली है। मैंने उसे दिमाग की स्क्रीन पर आखिरी बार जजीरा शोडो में देखा था। वो सुजुको की बू के इंतज़ार में वहाँ ठहर गई थी। अब रात के दो बजने वाले थे और वह आराम से सो रही होगी। मैंने इसके दिमाग में झाँक कर देखा, मालूम हुआ कि वो पुरस्कून है और आँखें बंद किए सो रही है। नींद की हालत में इसकी सोच थकी थकी सी थी। मैंने यही समझा कि वो मुसलसल भाग दौड़ के बाद थक कर सो रही है। अगर मैं इसकी सोच को छेड़ता तो हकीकत मालूम हो जाती। वो सो नहीं रही थी, बल्कि बेहोशी की हालत में थी। मैं मसरूफियत के बायस हकीकत को समझ ना सका। मसरूफियत ये थी कि मैं अपने ताकुब करने वालों की मसरूफियात को समझ रहा था। आर्थर अपने जहरीले साथी के साथ चोर दरवाजे से गुजरता हुआ इस तारीख कमरे में पहुँच गया जहाँ रेनी एक बिस्तर पर पड़ी हुई थी। आर्थर ने इस शैतान से कहा, हम तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी करते हैं। तुमने फिल्मी रसालों में रेनी की तस्वीरें देखकर उसे हासिल करने की तमन्ना की थी। अब देख लो, फिल्मी शूटिंग के बहाने हमने उसे हॉलीवुड से बुलाकर तुम्हारी आगोश में पहुँचा दिया। बॉस इस वक्त तक तुम पर मेहरबानियाँ करता रहेगा जब तक तुम वफादारी का सबूत देते रहोगे। बॉस का हुक्म है कि इस जापानी लड़की की तमन्ना ना करो जिसे तुम अभी रूथ के कमरे में देखकर आ रहे हो। अगर तुम उसे हाथ भी लगाओगे तो ये तंजीम से गद्दारी होगी और गद्दारी की सज़ा तुम अच्छी तरह जानते हो। ये कहकर वो इस तारीख कमरे में इन दोनों हवस परस्तों को छोड़कर बाहर आ गया। उसने दरवाजे को बाहर से बंद कर दिया ताकि वो जहरीला आशिक सिर्फ़ रेनी तक महदूद रहे। वहाँ से निकलकर सुजुको तक ना पहुँचे। इस एहतियाती तदबीर के बाद फटाबा की तरफ़ जाने लगा। मैं रूथ के कमरे में इसी तरह रिवॉल्विंग दीवार से लगा खड़ा था। मेरे सामने सुजुको पलंग पर मैं ख्वाब थी। जब इत्मीनान हो गया कि दुश्मनों में से कोई इधर नहीं आएगा तो मैं ज़रा कमर सीधी करने के लिए लेट गया। इस कमरे में ऐशो आराम का तमाम सामान मौजूद था, मगर अभी आराम की घड़ियाँ नसीब नहीं थी। अभी ये मालूम करना था कि फटाबा और आर्थर वगैरह को नींद आती है या वो मेरी तलाश में निकलते हैं। मैंने आर्थर की सोच की डोर थाम कर देखा, वो फटाबा के कमरे में पहुँच गया था। फटाबा ट्रांसमीटर पर किसी से गुफ्तगू कर रहा था। मैंने इसकी आवाज़ सुनी, वो कह रहा था, ये तो कमाल हो गया, वो कुतिया किस तरह तुम्हारे काबू में आ गई? दूसरी तरफ़ से कहा गया, वो तनहा थी। इसने अपने साथियों को जजीरे से वापस भेज दिया था। इसी वक्त हमें मौका मिल गया। मैंने पीछे से इसके सर पर जब लगाई, वो जदोजहद न कर सकी, बेहोश हो गई। हम उसे किले में पहुँचाने आ रहे हैं। फटाबा ने कहा, ठीक है, इसे फ़ौरन पहुँचा दो। फरहाद इस कुतिया के पीछे ज़रूर आएगा, इसका ख्याल रखो, ओवर एंड ऑल।
ये बातें सुनते ही फ़ौरन मेरी समझ में आ गया कि सोनिया इस वक्त सो नहीं रही थी, बल्कि बेहोश पड़ी थी। फटाबा और आर्थर प्लानिंग कर रहे थे कि किस तरह सोनिया को कला के अंदर लाया जाएगा और जब मैं इसके ताकुब में आऊँगा तो मुझे किस तरह घेरा जाएगा। इनकी प्लानिंग को समझना ज़रूरी नहीं था, क्योंकि मैं तो यहाँ पहुँच ही गया था और सोनिया भी पहुँचने ही वाली थी। लिहाजा मैं सोनिया के दिमाग में झांकने लगा। अब वो होश में आ गई थी और एक कार की पिछली सीट पर बैठी इसी तरफ़ चली आ रही थी। उसके आसपास दो जापानी रिवॉल्वर लिए बैठे थे और वो मुतमईन नज़र आ रही थी। मैंने इसकी सोच में कहा, पता नहीं ये लोग मुझे कहाँ ले जा रहे हैं, क्या मुझे इस कदर मुतमईन रहना चाहिए? उसने अपने आसपास देखते हुए सोचा, मैं कर भी क्या सकती हूँ, मेरे आसपास रिवॉल्वर हैं, ये तो नहीं जानती कि मुझे कहाँ ले जाया जा रहा है, लेकिन मेरे दिमाग तू ही मंजिल का पता बता दे। भला इसका दिमाग उसे कैसे बता सकता था? मैं फ़ौरन ही इसकी सोच के तंजी अंदाज को समझ गया। वो मुझ पर तंज कर रही थी। दूसरे ही लम्हे उसने कहा, बस करो फरहाद, ये ख्याल हानि के हथकंडे अपने पास ही रखो। मैं तुम्हारी तरह किसी की सोच के ज़रिए अपनी मंजिल का पता मालूम नहीं कर सकती। मेरी अपनी सलाहियत भी कोई चीज़ है। मैं ये बात दावे से कह सकती हूँ कि इस वक्त मैं तुम्हारी ही तरफ़ चली आ रही हूँ। मैं अपनी खोपड़ी सहलाने लगा। ये समझने में देर न लगी कि वो मेरी बू सूंघती चली आ रही है। मैंने कहा, ताजुब है सोनिया, जब मैं टोक्यो में तुम्हें अपना हमराज बनाए बगैर गायब हो गया था तो इस वक्त तुम कर्नल जोशोहू की तरह मेरी गुमशुदगी की वजह से परेशान थी। क्या इस वक्त तुम मेरी बू सूंघ कर मेरा पता नहीं मालूम कर सकती थी? क्यों नहीं? मैं तुम्हारे हथकंडों को अच्छी तरह समझ रही थी। मेरा ख्याल था कि तुम मुझसे राब्ता कायम करोगे, लेकिन जब तुमने उसे ज़रूरी नहीं समझा तो मैंने भी जानबूझकर कर्नल जोशोहू की तायीद की कि दुश्मन तुम पर गालिब आ गए हैं और सुजुको की तरह तुम्हारी बू को भी मुझसे छुपा रहे हैं। ये तुमने अच्छा किया कि कर्नल को मेरी हकीकत नहीं बताई, लेकिन इस दौरान मैंने दो तीन बार तुम्हारे दिमाग में झाँक कर देखा था। तुम्हारी सोच से ये पता नहीं चल रहा था कि तुम मेरी तरफ़ से मुतमईन हो, बल्कि तुम मेरे लिए परेशान थी। सोच के ज़रिए इसकी हँसी की आवाज़ सुनाई दी। फरहाद, ये मेरा कमाल है, तुम्हारे साथ इतना अरसा गुजार कर इतना तो समझ में आ गया है कि तुम मुझे किन हालात में किस तरह अपने तौर पर सोचने पर मजबूर करते हो। मैं काफ़ी अरसे से तुम्हारी मर्ज़ी के मुताबिक अपनी सोच की मैं काफ़ी अरसे से तुम्हारी मर्ज़ी के मुताबिक अपनी सोच को कंट्रोल में रखने की मशक कर रही हूँ। तुम यही चाहते थे कि मैं तुम्हारा पीछा ना करूँ और तुम्हारे लिए परेशान होती रहूँ, तो फिर देख लो, सब कुछ मैंने तुम्हारी मर्ज़ी के मुताबिक ही किया है। मैं मुस्कुराने लगा। मेरे पास लेटी हुई सुजुको करवट बदल रही थी। उसके बदन से बदस्तूर शनील की खुशबू आ रही थी। मैंने सोनिया से पूछा, बहरहाल ये बताओ सुजुको कहाँ है, तुम इसकी बू पा रही हो या नहीं? नहीं फरहाद, दुश्मन बड़े चालाक हैं, इसे मुसलसल खुशबुओं में छुपा रहे हैं। अगर मगर तुम सच सच बताओ, क्या तुम जानबूझकर ये सवाल नहीं कर रहे हो? क्या तुम्हें सुजुको के मतलब कोई इल्म नहीं है? मेरी बात ना पूछो, अगर पूछना ही चाहती हो तो अपनी शर्त हार जाओ। मैं समझ गई, तुम सुजुको तक पहुँच गए हो और अब मैं भी पहुँचने वाली हूँ। तो फिर जल्दी से तस्लीम कर लो कि शर्त हार चुकी हो, अपनी सलाहियत के बल पर यहाँ नहीं पहुँची हो, क्योंकि तुम्हारी मतलूबा बू अब तक तुम्हें नहीं मिल रही है। मेरी इस बात पर सोनिया गड़बड़ा गई। नहीं, अरे वाह, क्या ज़बरदस्ती शर्त हार जाऊँ? मेरे सर का पिछला हिस्सा अब तक दुख रहा है। कमबख्तों ने पीछे से ज़बरदस्त हमला किया था। आखिर मैं किसी न किसी तरह तकलीफ़ें बर्दाश्त करती हुई सुजुको तक पहुँच रही हूँ ना।
बेशक पहुँच रही हो, लेकिन याद करो तुमने अपनी सलाहियत पर नाज किया था और यह शर्त लगी थी कि तुम इसी सलाहियत के बल पर सुजुको को वापस लाओगी। और अब ये तुम्हारे लिए मुमकिन नहीं है, क्योंकि जब तुम यहाँ पहुँचोगी तो फिर ये लोग सुजुको को खुशबुओं में नहीं छुपाएँगे। फिर ये कि मैं तुमसे पहले सुजुको तक पहुँच गया हूँ। अब तुम्हें अब तुम्हें अब तक मौका दे रहा था। अब मौका देने का सवाल ही पैदा नहीं होता, लिहाजा आम औरतों की तरह फजूल बहस न करो, खुशी से हार मान जाओ। उसका मुंह लटक गया, वो नाराज़ हो गई थी। मैंने हंसते हुए कहा, कोई बात नहीं, जब तुम यहाँ आओगी मैं तुम्हें मना लूँगा। उसने जवाबन कुछ नहीं कहा। मैंने उसे छेड़ना चाहा, लेकिन इसी वक्त सुजुको नींद में कसमसाई। उसने चौंक कर आंखें खोल दी। मैं पहले से तैयार था, लिहाजा इस बार उसे चीखने का मौका नहीं मिला। मैंने फ़ौरन इसके मुंह पर हाथ रख दिया। इसकी चीख हलक ही में घुट कर रह गई। प्यारी प्यारी कजलाई सी आंखें दहशत से फैल गईं और खौफजदा जहन सोच रहा था, वही है, ये वही अजनबी है कि कमबख्त किसी भी बंद कमरे में कैसे पहुंच जाता है, मैं क्या करूं, ये मुझे मार डालेगा। मैंने बड़ी नरमी से कहा, डरो मत, मैं तुम्हारा दुश्मन नहीं हूँ, तुम्हारे दुश्मनों का दुश्मन हूँ। अगर तुम चिल्लाओगी तो मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं करूँगा। उसका खौफ कदरे कम हो गया। मैंने इसके मुंह पर से हाथ हटा लिया। वह कलाती हुई बोली, तो, तो तुम कौन हो? रूथ कहाँ है? वो यहाँ होती तो मैं ना होता, मगर तुमने तो कहा था कि तुम दोस्त हो, क्या दोस्ती का यही तरीका है? बिल्कुल, दोस्ती में दो दिल इसी तरह शेरो शक्कर होते हैं। तुम खुद ही बताओ कि अभी मुझे दुश्मन बनकर तुम्हारा गला दबोचना चाहिए या मोहब्बत से पेश आना चाहिए? वह जितनी हसीन थी उतनी ही बुजदिल भी थी, मौत से डरती थी। गला दबोचने के ख्याल से ही लर्ज कर बोली, मोहब्बत से। मैं मोहब्बत से पेश आने लगा। एक बार जब मैं इसके बाप से मिलने के लिए इसकी कोठी में गया था तो इसने मुझे छुप कर देखा था और मेरे मुतल्लिक राय कायम की थी। हम्म, बस यूं ही सा है। और मैं यूं ही सा आदमी इस वक्त जोथनसु के रूप में था और इसे नहीं मालूम था कि वो यूं ही से आदमी के पास यूं ही चली आई है। मैं थोड़ी देर तक यूं ही वक्त गुजारता रहा। थोड़ी देर में सुजुको ने मुझे दोस्त की हैसियत से तस्लीम कर लिया। उसने कहा, जोथनसु, वादा करो तुम मुझे किसी तरह इस कला से निकाल कर ले जाओगे। मेरे डैडी तुम्हें मुंह मांगा इनाम देंगे। इनाम तो मुझे मिल चुका था। जापानी गुड़िया को तो लोग घर के ड्राइंग रूम में सजाते हैं। मैं इनाम के तौर पर उसे दिल में बिठा सकता था, मगर सोनिया कहर बनकर नाजिल होने वाली थी। मैं तो सचमुच एक बेचारे से शोहर की तरह डरने लगा था। मैंने उसे कहा, अगर ये जोथनसु सलामत रहा तो तुम्हारा लेकिन इस वक्त तो मुझे साथ छोड़कर जाना होगा ताकि मैं इस कले से बाहर निकलने का रास्ता तलाश कर सकूं। ये कहकर मैं बिस्तर से उठ गया। सुजुको मेरे साथ दरवाजे तक आई, लेकिन दरवाज़ा बाहर से बंद था। वो हंसती हुई बोली, उन्होंने मुझे कैद कर रखा है और तकदीर तुम्हें मेरे साथ कैदी बनाकर रखना चाहती है। तुम यहाँ आराम करो, मैं जिस तरह आया हूँ इसी तरह बाहर भी जा सकता हूँ। मैं इसका जवाब सुने बगैर रिवॉल्विंग दीवार के पास आया, फिर इसके साथ घूमते हुए चोर रास्ते में पहुंच गया। अब इस तारीकी में मैं एक अंधे की तरह सफ़र कर सकता था, तहखाने तक पहुंच सकता था, लेकिन इस वक्त वहां जाना मुनासिब नहीं था क्योंकि मुझे सोनिया का इंतज़ार था। वो यहाँ आकर दुश्मनों को उलझा कर रखती तो मैं इत्मीनान से तहखाने की सैर कर सकता था। इसलिए मैं उधर घूम गया जिधर से मैं कला की पहली मंजिल तक पहुँच सकता था। वो रास्ता बतदरीज ऊपर की तरफ जा रहा था। दस मिनट के बाद मैं उस दीवार के पास पहुंच गया जो मुझे अलमारी के अंदर ले जाती। वो रेनी के कमरे की अलमारी थी। वो जहरीला आदमी रेनी को इसी रास्ते से उठाकर ले गया था। पहले मैं अलमारी के अंदर आया, फिर इसके पट खोलकर कमरे में पहुंच गया। वहाँ कोई नहीं था, सिर्फ दीवार पर लगी हुई सोने की तस्वीर मुझे दिख रही थी। मैं भी चंद लम्हे उसे चाहत से देखता रहा। ये महज रस्मी चाहत नहीं थी। इतने अरसे तक उसके करीब रहकर मुझे यूँ लगता था जैसे वो मेरे जिस्म का एक हिस्सा है और अब इसे बिछड़े हुए सदियाँ गुजर गई हैं। इस वक्त मेरी सबसे बड़ी आरज़ू यही थी कि मेरी सोनिया जल्द से जल्द मेरे पास पहुंच जाए। मैं इस कमरे से निकलकर कॉरिडोर में आ गया। कॉरिडोर के दूसरी तरफ जो कमरा मेरे लिए मखसूस किया गया था, इस कमरे की दीवार पर मेरी तस्वीर लगाई गई थी। कम वक्तों को ये नहीं मालूम था कि वो फरहाद ही को इस तस्वीर का फरेब दे रहे हैं। मैं दरवाजे पर आया और फिर हैंडल को पकड़कर उसे आहिस्तगी से खोला। वह कमरा खाली नहीं था। जहाँ मेरी तस्वीर थी इसके नीचे पलंग था और इस पलंग के मुलायम बिस्तर पर एक नौजवान औरत सो रही थी। मेरी आहट पाते ही उसने दरवाजे की तरफ करवट ली। मैं खुशी से खिल गया। वो सोनिया थी, मेरी सोनिया। वो मुझे देखते ही बिस्तर से उठ गई। मैं आहिस्ता आहिस्ता इसकी तरफ बढ़ने लगा। वो दोनों बाहें फैलाकर मेरी तरफ बढ़ती हुई बोली, फरहाद, मेरे फरहाद, तुम कहाँ थे? मैं डेढ़ सौ साल से तुम्हें तलाश कर रही हूँ। मैं ठुठक गया क्योंकि मैं जोथनसू के रूप में था। फिर सोनिया मुझे फरहाद कैसे समझ रही थी? नकली फरहाद ने कुछ इस तरह रेनी को सोनिया कहा था जब मेरे कमरे में मेरी डेढ़ सदी पुरानी तस्वीर लगी थी और सामने वाले कमरे में सोनिया की जो तस्वीर थी, सोनिया डेढ़ सौ साल बाद इस तस्वीर से निकलकर मेरे सामने आ गई थी। इसी वक्त ढन ढन की आवाज़ सुनाई देने लगी। दो सौ साल पुरानी कॉल बेल इसी तरह शोर मचाती थी। इस आहनी घंटे की आवाज़ से पुराने किले के दरो दीवार लर्ज रहे थे। कोई कला का आहनी दर... कोई कला का आहनी दरवाज़ा खोलने के लिए कह रहा था। मैंने सोनिया के दिमाग में झांक कर देखा। वो मेरे सामने थी, मगर मेरे सामने नहीं थी। मेरी सोनिया दुश्मनों के नरगे में कला के बाहर आहनी दरवाज़ा खुलने का इंतज़ार कर रही थी। कला के बाहर घंटे की आवाज़ गूंजती गरजती थम गई थी। आर्थर बाहर के आहनी दरवाजे को खोल रहा था। दरवाजे पर सोनिया दो रिवॉल्वरों के दरमियान कैदी बनी खड़ी थी। कला के अंदर दूसरी सोनिया मेरे सामने खड़ी हुई थी और इस सोनिया का दावा था कि डेढ़ सौ साल से अपने आशिक फरहाद अली तैमूर की तलाश में भटक रही है। उसने फिर मेरी तरफ एक कदम बढ़ाते हुए कहा, मेरे फरहाद, तुम खामोश क्यों हो? क्या तुम अपनी सोनिया को भूल गए हो? वो मुझे बेवकूफ़ बना रही थी। मैंने भी बेवकूफ़ बनते हुए कहा, तुम सोनिया हो? मैंने तुम्हारी तस्वीर से तुम्हें पहचान लिया, लेकिन लेकिन तुम फरहाद की इस तस्वीर को देखकर समझ सकती हो कि मैं फरहाद नहीं हूँ। वो मेरे बिल्कुल करीब आ गई। तुम मेरे फरहाद हो, तुमने दूसरे रूप में जन्म लिया है, तुम कितने ही रूप बदलो मैं तुम्हें पहचान लूँगी। उसने मेरे गले में बाहें डाल दी। मैंने उसे बाजुओं में जकड़ कर कहा, अगर तुम मुझे हर रूप में पहचान सकती हो तो फिर आओ, मैं भी तुम्हारे इस रूप के पीछे तुम्हें पहचान कर दिखाता हूँ। ये कहते ही मैंने अपने बाजुओं का हल्का तंग कर दिया। उसे इतने ज़ोर से भींचने लगा कि उसके हलक से रुक रुक कर आवाज़ निकलने लगी। आहिस्ता फरहाद, ऐसे तो मैं मर जाऊंगी। नहीं मेरी डेढ़ सौ साल बासी महबूबा, इतने अरसे तक तुम्हें ज़िंदा रहने की प्रैक्टिस हो चुकी है, भला तुम कैसे मर सकती हो? मुझे छोड़ छोड़ दो। कैसे छोड़ दूं? हम डेढ़ सौ साल बाद मिल रहे हैं। अगर तुम ज़िंदा ही रहना चाहती हो तो सीधी तरह रूथ माइक बन जाओ। रूथ के दोनों हाथ मेरी गर्दन के पीछे थे। जब वो मेरे करीब आई तो इस वक्त सोनिया की तरह इसके दोनों हाथों की मुट्ठियाँ बिछी हुई थी, यानी वो भी सोनिया की तरह आहनी नाखूनों से लैस होकर आई थी। इसलिए मैंने पहली ही फुर्सत में उसे इतनी शिद्दत से भींच लिया था कि वो मेरी पुश्त पर नाखूनों से हमला करना चाहती तो इसकी सांसें रुक रुक जाती। उसने दो चार बार मुझे बातों में लगाकर इन आहनी पंजों को इस्तेमाल करना चाहा, मगर मैंने उसे मौका नहीं दिया। आखिर वो निढाल होकर बोली, मुझे माफ़ कर दो, मैं वाकई रूथ हूँ, मुझे छोड़ दो। मगर इसकी सोच कह रही थी कि वो मेरी गिरफ्त से निकलते ही मुझ पर हमला करेगी। वो भी सोनिया की तरह लड़ने के फन से वाकिफ थी और मुझ पर अपने दाव आजमाना चाहती थी। अब मैं एक औरत से क्या मुकाबला करता, लेकिन इसके आहनी पंजों से बचना भी ज़रूरी था। लिहाजा मैंने उसे अपनी गिरफ्त से आज़ाद करते ही इसके सर पर एक खड़ा हाथ रसीद किया। जैसे ही वो लड़खड़ाती हुई पीछे की तरफ गई, मैंने इसका हाथ पकड़कर मरोड़ दिया। फिर उसे ज़मीन पर गिराकर एक पाँव इसकी गर्दन पर रखा, फिर इसके हाथों से वो आहनी पंजे निकालने लगा। वो मुंह से आवाज़ निकालने की कोशिश करती तो मैं तो मैं इसकी गर्दन पर अपने पाँव का दबाव सख्त कर देता। इन आहनी पंजों को अपनी जेब में रखने के बाद मैंने उसे छोड़ दिया। वो बड़ी फुर्ती से उठकर खड़ी हो गई। उसका दिमाग चुगली खा रहा था कि अब वो क्या करना चाहती है। उसने बिजली किसी तेज़ी से उछल कर मेरी तरफ कराटे का हाथ मारा था, लेकिन मैं निशाने से हट गया था। नतीजा ये हुआ कि वो उछलने के बाद दोबारा ऊंधे मुंह ज़मीन पर पहुंच गई। मैंने इसके मुंह पर एक ठोकर मारी तो वो चीखती हुई दूसरी तरफ पलट गई। मैं नहीं चाहता था कि वो शोर मचाकर दूसरों को अपनी तरफ मुतवज्जा करे, इसलिए मैं उछल कर इस पर सवार हो गया। इसका कचूमर निकालने के लिए मेरा वजन काफ़ी था। मैंने इसके दाएं हाथ को पुश्त की तरफ मोड़ कर आर्म लॉक लगाते हुए कहा, अब अगर ज़रा भी हरकत करोगी तो तुम्हारा बाजू टूट जाएगा, लिहाजा शराफत से मेरी बातों का जवाब दो। वो तकलीफ से कराहती हुई बोली, मैं जवाब दूंगी, मुझे छोड़ दो। नहीं, तुम इसी तरह हसीन लग रही हो, जल्दी जल्दी बताओ कि तुमने और जहरीले आदमी ने सोनिया और फरहाद का भेस क्यों बदला है? वो बदस्तूर कराहती हुई बोली, यहाँ इस कला में हमें सोनिया और फरहाद बनने की ट्रेनिंग दी जा रही है। फॉर गॉड सेक मेरा हाथ छोड़ दो। मैंने इसका हाथ नहीं छोड़ा, लेकिन इसकी तकलीफ में ज़रा कमी कर दी। लो, अब तुम आसानी से बोल सकती हो। पहले बताओ इस जहरीले आदमी का नाम क्या है? मैं इसका असल नाम नहीं जानती, यहाँ सब उसे गुरलाश कहते हैं। तुम दोनों को किस तरह ट्रेनिंग दी जाती है? सात सौ मर्दों और औरतों में से मेरा और गुरलाश का इंतखाब किया गया है। मैं सोनिया की तरह जुड़कराटे जानती हूँ और गुरलाश फरहाद की तरह ज़िद्दी और शहज़ोर है। हम दोनों बड़े कामयाब नकाल हैं। हम दोनों को टेप के ज़रिए सोनिया फरहाद की गुफ्तगू सुनाई जाती है। हम इनकी आवाज़ और लहजे की नकल करते हैं और इनके चलने फिरने और उठने बैठने के अंदाज़ को समझते और सीखते रहते हैं। इस ट्रेनिंग के बाद तुम लोगों से क्या काम लिया जाएगा?
तुम ये सब क्यों पूछ रहे हो? इन बातों से तुम्हारा भला नहीं होगा। अगर अपनी भलाई चाहते हो और ऐशो इशरत की ज़िंदगी गुजारना चाहते हो तो मेरे दोस्त बन जाओ। हमारी तंजीम में रहकर काम करो। हमारे यहाँ तुम जैसे लोगों की बहुत ज़्यादा कदर की जाती है। ये मेरे सवाल का जवाब नहीं है। जल्दी बताओ कि सोनिया और फरहाद बनकर तुम दोनों क्या करने वाले हो। वो मजबूर होकर बोलने लगी। सोनिया और फरहाद कर्नल जोशोहू के बहुत करीब हैं। इन्हें कर्नल का एतमाद भी हासिल है। हमारी तंजीम वालों ने ऐसी प्लानिंग की है कि फरहाद और सोनिया यहाँ लाजमन आएंगे, बल्कि सोनिया आ चुकी है। फरहाद भी इसकी खातिर यहाँ ज़रूर आएगा। फिर वो दोनों इस कला के तहखाने से कभी नहीं निकल सकेंगे। मैं और गरलाश टोक्यो पहुँच कर इनकी जगह ले लेंगे और कर्नल के करीब रहकर उसका एतमाद हासिल करते रहेंगे। बस हमें इतना ही काम अभी पता चला है। आगे मैं समझ गया कि ये लोग नकली सोनिया और फरहाद के ज़रिए कर्नल को हलाक करना चाहते हैं। मैंने फिर इससे सवाल किया कि अगर लाश के दांत जहरीले हैं? वो सर से पाँव तक जहरीला है। मैं कैसे यकीन कर लूँ? वो इंसान है, सांप तो नहीं है कि जहरीला बन जाए। यकीन करो, वो जनूबी अफ्रीका के एक सपेरे की औलाद। अफ्रीका में अब भी ऐसे लोग हैं जो बचपन ही से थोड़ा थोड़ा सा जहर दवा के तौर पर इस्तेमाल करते हैं और फिर इसका तोड़ भी करते हैं। इस तरह वो जवान होने तक इस कदर जहरीले बन जाते हैं कि अगर वो किसी को एक बार दांतों से काट ले तो वो इंतहाई नशे की हालत में बेहोश हो जाता है। और जो औरतें चरस, अफ्यून और हिरवन की आदी हो जाती हैं, वो ऐसे जहरीले आदमी की कुर्बत से बहुत लुत्फ़अंदोज़ होती हैं। मुझे रेनी याद आ गई। मैंने पूछा, क्या रेनी भी नशे की आदी है? हाँ, गरलाश ने उसे नशे की इंतहा तक पहुंचा दिया है, लेकिन अगर वो बार बार गरलाश की आरजू करेगी तो वो नशा बतदरीज जहर बनकर उसे हलाक कर देगा। कोई भी नशे की आदी औरत गरलाश को एक दो दिन से ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकती। अगर वो मुझे अपने दांतों से काट ले तो क्या होगा? वही जो मैंने कहा है। अगर तुम्हें बर्दाश्त की कुव्वत होगी तो ज़्यादा से ज़्यादा एक दो दिन ज़िंदा रहोगे, फिर वो नशा और जहर तुम्हारा काम तमाम कर देगा। इसके बाद मैंने सवाल किया, रेनी यहाँ क्यों लाई गई है? गिरलाश के लिए। वह हसीन औरतों का रसिया है, उसे दौलत का लालच नहीं है। वह तंजीम के सरबराह से मुआवजे के तौर पर अपनी पसंद की औरतें तलब करता है। इसलिए रेनी को फिल्म की शूटिंग के बहाने हॉलीवुड से यहाँ बुलाया गया है। अगर गिरलाश की जहरीली मोहब्बत उसे मार डाले तो क्या तुम लोग कानून की नज़रों में नहीं आओगे? क्योंकि वह बाकायदा पासपोर्ट लेकर इस मुल्क में आई है। रेनी को मरने नहीं दिया जाएगा। आर्थर एक बहुत ही तजर्बाकार डॉक्टर है। वो गरलाश के जहर का तोड़ जानता है। आर्थर की ड्यूटी यही है कि वो हमेशा गरलाश के साथ रहे और अगर कोई हसीना इसके जहर के ज़ेर असर आ जाए तो वो उसे मरने से बचा ले। रेनी यहाँ से सही सलामत वापस जाएगी। क्या वो यहाँ से जाकर ये रिपोर्ट नहीं करेगी कि किसके साथ किया जाने वाला फिल्मी मुआहिदा सरासर फ्रॉड था? औरतें गिरलाश की जहरीली मोहब्बत की खातिर अपनी ज़िंदगी दौलत लुटा देती हैं। रेनी गिरलाश से दोबारा मिलने की आरज़ू में अपनी ज़ुबान बंद रखेगी। यहाँ इस मुल्क में हमारे खिलाफ कोई रिपोर्ट दर्ज नहीं कराएगा। गिरलाश इस मुल्क से बाहर से मिलने का वादा करेगा। वह इस वादे के मुताबिक बाहर जाएगी, जहाँ कहीं ना कहीं मौत इसका इंतज़ार कर रही होगी। क्या तुम्हें रेनी की मौत पर अफसोस होगा?
रेनी की तरह अब तक कितनी हसीन लड़कियाँ गिरलाश को दोबारा पाने की आरज़ू में बेमौत मर चुकी हैं, मैं कहाँ तक कितनों के लिए अफसोस करूँगी? तुमने दुरुस्त कहा, मरने वालियों में तुम्हारा नाम भी आ जाए तो मुझे अफसोस नहीं होगा। ये कहते ही मैंने ओम लाख के दाव पर ज़रा कुव्वत सरफ करते हुए एक ज़ोर का झटका दिया। इसके हलक से फलक शगाफ चीख निकली, उसके बाजू की हड्डी टूट चुकी थी। मैं उसे छोड़कर फर्श से उठते हुए बोला, यहाँ की अदालत तुम्हें सजाए मौत का, यहाँ की अदालत तुम्हें सजाए मौत का फैसला सुनाएगी, चूँकि तुम्हें गिरफ़्तार, चूँकि तुम्हें गिरफ़्तार करके ले जाने के लिए मेरे पास हथकड़ी नहीं है, लिहाजा मजबूरन तुम्हारा एक बाजू उखाड़ दिया है। वह तकलीफ़ की शिद्दत से फर्श पर पाँव पटक रही थी और चीखती जा रही थी। ये शोर सुनकर इसके हमायती आने ही वाले थे। मैं तेज़ी से चलता हुआ इस कमरे से निकलकर सामने वाले कमरे में आया। वही कमरा जो पहले रेनी के लिए मखसूस था, जहाँ सोनिया की कदादम तस्वीर लगी हुई थी। मैं इस कमरे की अलमारी से गुजर कर फिर चोर रास्ते की तारीकी में चला गया। वहाँ पहुंचकर मैंने इत्मीनान से सोनिया के दिमाग में झाँक कर देखा। वो पहले ही कला के इसी ड्राइंग रूम में पहुँच गई थी जहाँ मुझे और रेनी को पहली बार लाया गया था। लेकिन रूथ की चीख सुनते ही अब वो लोग भागते हुए मुख्तलिफ़ कमरों में झांकते फिर रहे थे। सोनिया इसी ड्राइंग रूम में दो दीवारों के दरमियान खड़ी हुई थी, यानी दो जापानी इसके आसपास थे और इसके सामने एक सोफे पर मोइसो मोटो बैठा था। सोनिया इत्मीनान से बैठी हुई थी। उसे मेरा इंतज़ार था। रूथ की चीखें सुनकर वो समझ गई थी कि मैं ही कुछ गड़बड़ कर रहा हूँ। उसने मजीद मालूमात के लिए मोइसो मोटो को मुखातिब किया। क्यों मिस्टर, क्या इस कला में कोई हस्ट्रिया की मरीज़ा है जो इस तरह चीख रही है? शट अप, मोइसो मोटो ने गुरा कर कहा। क्या इस चीखने वाले को शट अप नहीं करा सकते? मोइसो मोटो ने यक बयक चौंक कर कहा। सोनिया, तुम इस बदमाश की बू सूंघ कर उसे हमारे सामने पेश कर सकती हो? तुम किस बदमाश का ज़िक्र कर रहे हो? वो वो उसका नाम जोथनसू है। कमबख्त बड़ी चालाकी से हमारी एक हेरोइन का मेहमान बनकर यहाँ आ गया है। हम सोच भी नहीं सकते थे कि वो हमारे लिए दर्द बन जाएगा। वह तकरीबन आधी रात से हमें कला के अंदर इधर से उधर दौड़ा रहा है। सोनिया ने हँसते हुए कहा, ताजुब है, तुम इतने लोग हो और इस किला की चहार दीवारी में वो तन्हा आदमी तुम्हारे हाथ नहीं आ रहा है। अगर मेरी मदद चाहते हो तो मुझे इसकी कोई चीज़ दिखाओ, मैं जोथनसू की बू तक पहुँच जाऊँगी। मोइसोमोटो ने अपनी जगह से उठकर अपने आदमियों से कहा, आओ सोनिया को जोथनसू के कमरे में ले चलो। सोनिया इनके साथ इसी कमरे में जाने लगी जहाँ रूथ फर्श पर पड़ी टूटे हुए बाजू का मातम कर रही थी। अब मैं आर्थर के दिमाग के ज़रिए रूथ और फटाबा को देख रहा था। इतनी देर में रूथ इन्हें बता चुकी थी कि जोथनसू ने इसके साथ क्या सलूक किया है। वो सब चिल्ला रहे थे और जोथनसू को गालियाँ दे रहे थे। आर्थर ने पूछा, रूथ, इसने तुम पर काबू कैसे पा लिया? तुम एक बेहतरीन फाइटर हो, तुम्हारे पास आहनी पंजे भी थे। वो कराहती हुई बोली, इसने मुझे मौका ही नहीं दिया। वो दबे कदमों मेरे पीछे आया था, फिर इसने मेरे बाजू और गर्दन में कैंची डाल दी। अब मुझे पता चला कि वह नाड़ी नहीं है। मेरा बाजू तोड़ने के बाद उसने आहनी पंजे निकाल लिए। क्या उसने तुमसे किसी किस्म की मालूमात हासिल की थी? मेरे चीखते ही वो यहाँ से भाग गया। वो अपने लोगों से झूठ बोल रही थी। अगर इनसे सच बोलती कि वो नकली सोनिया और फरहाद के मुतल्लिक इस तंजीम के आम मंसूबे को मेरे सामने उगल चुकी है तो उसे किसी सूरत से भी माफ़ नहीं किया जाता। इसी वक्त सोनिया कैदी की हैसियत से वहाँ पहुँच गई। मोइसो मोटो ने पूछा, हाँ ये रूथ को क्या हो गया? वो जवाब में जोथनसू को गालियाँ देने लगी। मोइसो मोटो ने कहा, वो गालियाँ सुनकर हमारे सामने गिरफ़्तार होने के लिए नहीं आएगा।
आप लोग सोनिया को भूल गए हैं, ये इसकी बू सूंघकर हम इसके पास पहुंचाएगी। आर्थर फटाबा चौंक कर सोनिया को देखने लगे। फटाबा ने खुश होकर कहा, सोनिया को ठीक वक्त पर यहाँ लाया गया है। सोनिया, अगर इस सिलसिले में तुम हमारी मदद करोगी तो हम तुम्हारे साथ नरमी से पेश आएंगे। सोनिया ने कहा, मेरी तरह हर कैदी यही चाहता है कि, कि इसके साथ अच्छा बर्ताव किया जाए। मैं इस बदमाश को ज़रूर पकड़ूंगी। मुझे इसकी कोई चीज़ दिखाओ। जिस कमरे में मेरी अटैची रखी हुई थी इसे सोनिया के सामने खोल दिया गया। वो अटैची मैंने टोक्यो में ख़रीदी थी। इसके साथ ही एक नया सूट और मेकअप का सामान ख़रीदा था। सूट इस वक्त मेरे जिस्म पर था और मेरा उतरा हुआ लिबास अटैची में था। सोनिया तो समझ रही थी कि जोथनसू के पसे पर्दा कौन हंगामे कर रहा है। मेरे लिबास को सूंघ कर इस बात की और तस्दीक हो गई। आर्थर ने अटैची से मेकअप का सामान निकालते हुए कहा, ये देखो, मेकअप के सामान से साबित होता है कि जोथनसू इंटेलिजेंस का आदमी है। अगर इसे फ़ौरन ही ठिकाने न लगा दिया गया तो ये हम सबको ठिकाने लगा देगा। फटाबा ने सोनिया को घूर कर देखते हुए कहा, ये सोनिया भी कानून का साथ देती हुई यहाँ तक आई है। हम कैसे यकीन कर लें कि ये जोथनसू जैसे कानून के मुहाफिज तक हमें पहुँचाएगी? कैसे नहीं पहुँचाएगी? आर्थर ने कहा, हम इसके साथ चलेंगे। अगर ये ज़रा भी चालाकी दिखाएगी तो हम इसे भी गोली मार देंगे। फटावा अपने आदमियों के साथ सोनिया को लेकर कमरे से बाहर जाने लगा। आर्थर रूथ के बाजू की हड्डी बिठाने के लिए वहीं रह गया। तब मैंने सोनिया के दिमाग में झांक कर कहा, हेलो सोनिया, तो मैंने कमरे में वापस लेकर जाओ और मगरबी दीवार सूंघने के बाद बताओ कि मैं कहीं करीब ही मगरब की सिमत पाया जा सकता हूँ। सोनिया ने मेरी हदायत पर अमल किया। उन्हें वापस कमरे में ले गई और इन्हें बताने लगी कि मैं कहाँ पाया जा सकता हूँ। इसके बाद सुनकर फटाबा ने कहा, इसका मतलब है कि वो कमबख्त अभी तक चोर रास्ते में भटक रहा है। ये कहते हुए वो जुनूब की सिमत दीवार की तरफ गया। फिर एक अलमारी को खोलते हुए कहा, मेरे पीछे आओ और सोनिया से हर लम्हा मोहतात रहो। वो लोग फटाबा के पीछे सोनिया को साथ लेकर अलमारी के अंदर दाखिल होने लगे। मैं दूसरी अलमारी से निकलकर फिर रेनी के कमरे में आ गया और सोनिया को समझा दिया कि वह थोड़ी देर तक इन्हें चोर रास्ते में भटकाती रही। इसके बाद फिर अपने कमरे के दरवाजे पर आया। जेब से रिवॉल्वर निकालकर दरवाजे को आहिस्तगी से खोला। आर्थर फर्श पर दुजानो बैठा हुआ था। उसकी पुश्त मेरी जानब थी। वो रूथ के बाजू की हड्डी बिठाने की कोशिश कर रहा था। मैं बहुत आहिस्तगी से दबे कदमों इसकी तरफ बढ़ने लगा। रूथ ने तकलीफ की शिद्दत से कराहते हुए दूसरी तरफ मुंह किया तो मैं नजर आ गया। वो चीख कर बोली, जो, जो जोथनसू। आर्थर फौरन ही मेरी तरफ पलट गया। मैं कब पीछे रह सकता था। मैंने इसके मुंह पर एक जोर की ठोकर मारी। वो रूथ पर से होता हुआ उलट कर दूसरी तरफ चला गया। फिर फर्श से फौरन ही उठते वक्त अपनी जेब से रिवॉल्वर निकालना चाहा। मैंने बिला ताखीर गोली चला दी। ठाई की आवाज़ के साथ आर्थर की चीख बुलंद हुई। फिर वो अपना दायां बाजू थाम कर दोबारा फर्श पर गिर पड़ा। मैंने करीब पहुंचकर इसकी जेब से रिवॉल्वर निकालते हुए कहा, तुम अब रूथ के साथ अब रूथ के साथ तुम भी यहीं लेटे रहो। शायद कोई तीसरा तुम तीनों की मरहम पट्टी करने आ जाए। मैं इसका रिवॉल्वर जेब में रखते हुए कमरे से बाहर आ गया। इस दरवाजे को बाहर से बंद करने के बाद मैं फिर रेनी के पहले वाले कमरे में आया। मैंने सोनिया के दिमाग में झांक कर देखा। इसके साथ जितने आदमी थे वो सब फायरिंग की आवाज़ से चौंक गए थे। चूँकि इस कला में आवाज़ चारों तरफ गूंजती थी, इसलिए वो फायरिंग की सही सिमत का अंदाज़ा नहीं कर सकते थे। मैंने फ़ौरन ही सोनिया को हदायत की, सोनिया अब इनसे कहो जहाँ रूथ ज़ख्मी पड़ी हुई है वहाँ से मेरी बू आ रही है। सोनिया ने जैसे ही इन्हें बताया वो बेतहाशा इसी तरफ भागने लगे। बदहवासी के बावजूद इन्हें सोनिया का ख्याल था कि कहीं वो औरत इनके लिए मुसीबत ना बन जाए। जब वो भागते हुए कमरे में पहुंचे तो अब रूथ के साथ आर्थर भी वहां फर्श पर पड़ा हुआ नजर आया। फटाबा और मिसोमोटो एक दूसरे का मुंह देखने लगे, क्योंकि मैं इनमें से एक एक को चुन चुन कर हाथों पैरों से बेकार बनाता जा रहा था। फटाबा ने सोनिया को घूर कर देखते हुए कहा, तुमने हमें धोखा दिया है। तुमने उसी वक्त जोथनसू की बू न सूंघ ली जब वो इस कमरे में आर्थर के पास आया था। सोनिया ने जवाब दिया, जोथनसू इधर से उधर पोजीशन बदलता जा रहा है, ऐसी सूरत में मैं फ़ौरन ही ये नहीं बता सकती थी। अगर बू सूंघ कर अपने शिकार तक पहुंचना इतना ही आसान होता तो मैं बहुत पहले ही सुजुको तक पहुंच चुकी होती। फटाबा ने तंजिया अंदाज में पूछा, अब तो तुम समझ रही होगी कि सुजुको कहाँ है? सोनिया ने भी तंजिया अंदाज में कहा, अच्छी तरह समझ रही हूँ। फिलहाल तुम लोगों को समझना चाहिए कि जोथनसू तुम्हारी शहर के करीब है। फटाबा और मिसोमोटो फिर एक दूसरे का मुंह तकने लगे। मिसोमोटो ने खौफजदा होकर कहा, अब हम में से किसी को तन्हा नहीं रहना चाहिए। उसकी प्लानिंग यही है कि हम एक दूसरे से लग करें, फिर हम में से किसी को तन्हा पाकर रूथ और आर्थर की तरह बेकार बना दे। फटाबा ने कुछ देर सोचने के बाद कहा, हाँ वो बदमाश यही चाहता है। अब हम में से कोई इस कमरे में तन्हा नहीं रहेगा, क्योंकि ये कमरा इसकी कमीनगाह बन गया है। वो किसी दूसरे कमरे में इतनी आसानी से हम पर हमला नहीं कर सकेगा। मुझसे मोटो ने इनकार में सर हिलाते हुए कहा, मिस्टर फटाबा, आप ये भूल रहे हैं कि वो बदमाश यहाँ के चोर रास्तों और चोर दरवाज़ों को अच्छी तरह जानता है। वो कहीं भी पहुंच सकता है। फटाबा ने कहा, मैं इस कला को तुमसे ज़्यादा जानता हूँ। यहाँ दो कमरे ऐसे हैं जहाँ वो चोर दरवाजे से नहीं पहुँच सकता। आर्थर ने तकलीफ से कराहते और झुंझुलाते हुए कहा, लानत है तुम दोनों पर, पहले हमें तिबी इमदाद पहुंचाओ, मगर तुम लोगों को अपनी ही जान का खौफ खाया जा रहा है। मुझे सहारा देकर मेरे कमरे में ले चलो प्लीज़। रूथ ने भी कराहते हुए कहा, ये लोग खुद गरज हैं, इन्हें हमारी तकलीफ का ज़रा भी एहसास नहीं है। उनकी बातें सुनकर फटाबा और मिसोमोटो ने सोनिया को अपने अपने रिवॉल्वरों की जद में लिया। फिर इन दोनों जापानियों से कहा कि वो रूथ और आर्थर को सहारा देकर तिब्बी इमदाद के लिए ले जाएं। एक जापानी आर्थर को सहारा देकर उठाने लगा। फटाबा ने सोनिया से कहा, तुम हमारे साथ चलो, अब हम तुम्हारी मदद लेकर किसी मुसीबत में नहीं पड़ना चाहते। हमें पहले ही समझ लेना चाहिए था कि तुम एक मकार औरत हो। सोनिया उनके साथ कमरे से निकलकर कॉरिडोर से गुजरने लगी। फटाबा की सोच ने बताया कि इसका कमरा ऐसा है जहां से कोई चोर दरवाज़ा नहीं खुलता है। वो सोनिया को उसी कमरे में ले गए। वहां उसने मिसोमोटो से कहा कि वो सोनिया को रिवॉल्वर से कवर करे। फिर अपना रिवॉल्वर जेब में रखकर एक अलमारी से सोनिया के लिए हथकड़ी निकालने लगा। वो सोच रही थी, मैं सिर्फ कैद होकर नहीं रह सकती। ये फटाबा जैसे ही मेरे करीब आएगा मैं इस पर जूडो का दाव आजमाऊंगी और इसे मिसोमोटो पर फेंक दूंगी। मैंने उसे समझाया, नहीं सोनिया, ऐसी हरकत न करना। फटाबा एक खतरनाक फाइटर है, वो आसानी से तुम्हारे दाव में नहीं आएगा। फिर ये कि तुम एक रिवॉल्वर की जद में हो, खुद को खतरे में न डालो।
वो झुंझुलाकर सोच के ज़रिए कहने लगी, तुम्हें शर्म नहीं आती? दूर ही दूर से नसीहतें कर रहे हो, क्या तुम फटाबा को दिमागी झटके नहीं पहुंचा सकते? नहीं, मैं तुमसे कह चुका हूँ कि अपनी सलाहियत का मुजाहरा करूंगा तो मेरे दुश्मन होशियार हो जाएंगे। अब तक वो तज़बज़ब में हैं, उन्हें मुझ पर शुबा है, मगर यकीन नहीं है कि मेरी यादाश्त वापस आ चुकी है। फ़िलहाल मेरा तरीक़ाकार यही है कि मैं चुपचाप दूसरों के दिमागों में झांक कर मालूमात हासिल करता रहूँ। मैंने अब तक किसी के दिमाग को ख्याल खानी के ज़रिए छेड़ा नहीं है, इसलिए मैं फटाबा को छेड़ना नहीं चाहता। इन बातों के दौरान फटाबा सोनिया को हथकड़ी पहना चुका था। इस तरह के हथकड़ी का एक हिस्सा सोनिया की दाई कलाई में और दूसरा हिस्सा पाँव के टखने में पहना दिया। अब वो फर्श पर बैठ गई थी और ज़रा भी भाग दौड़ के काबिल न रही थी। फिर फटाबा ने मत्सुमोटो को इस कमरे से जाने के लिए कहा। मत्सुमोटो ने परेशान होकर कहा, मैं तन्हा कहीं नहीं जाऊंगा। क्या तुम चाहते हो कि वो बदमाश मेरे हाथ पांव भी तोड़ कर रख दे? बुज़दिल कहीं के। फटाबा ने नगवारी से कहा, क्या तुम्हारे पास रिवॉल्वर नहीं है? रिवॉल्वर तो आर्थर के पास भी था और रूथ के पास आहनी पंजे थे। उन्होंने जोथनसू का क्या बिगाड़ लिया? मोइसोमोटो ने मकबूल बात कही थी कि हिफाजती इकदामात के बावजूद इस कला के दो अफराद अपने अपने एक हाथ से माजूर हो गए थे। वो सोचता हुआ कमरे के एक गोशे में गया। वहाँ एक बड़ा सा ट्रांसमीटर रखा हुआ था। वह एक कुर्सी पर बैठकर मेजर यामागुची से राब्ता कायम करने लगा। Hello first man, hello hello, football calling you. वो मेजर यामागुची को फर्स्ट मैन कहकर मुखातिब करते थे और वो फटाबा ट्रांसमीटर पर खुद को फुटबॉल कह रहा था। इन लोगों ने कोड वर्ड के तौर पर अपना अपना अलग नाम रख छोड़ा था। दूसरी तरफ से यामागुची ने जवाब दिया तो फटाबा तो फटाबा कला की मौजूदा सिचुएशन बताने लगा। तमाम बातें सुनने के बाद यामागुची ने गुस्से से कहा, तुम ऐसे नालायक तो नहीं थे? जब रेनी अपने किसी मेहमान दोस्त को लेकर वहां आई थी तो तुम्हारा फ़र्ज था कि तुम मुझे इसी वक्त इतला देते। तुम कहोगे कि इस वक्त तुम्हें जोथन सू पर शुबा नहीं हुआ था। क्या तुम ये नहीं समझते कि दुश्मन शुबा से बालातर होकर चाले चलते हैं? तुमने मुझे परेशानी में मुब्तला कर दिया। अब रह रह कर मेरे दिमाग में यही बात आ रही है कि जोथन सू के रूप में फरहाद तो नहीं है। इतना कहकर यामागुची ज़रा देर के लिए खामोश हो गया। वो मेरे मतलब सोच रहा था, चूँकि वो मिलिट्री सीक्रेट सर्विस में एक मेजर की हैसियत से मौजूद रहता था, इसलिए उसे ये खबर मिल गई थी कि फरहाद अली तैमूर टोक्यो के सुपर हाईवे से अगवा कर लिया गया है। इसकी कार के अगले पहिए पर फायर किया गया था और कार की अंदरूनी हालत से पता चलता था कि काफ़ी जद्दोजहद के बाद दुश्मनों ने उसे काबू किया है। क़ारीन को याद होगा कि मैंने अपने अगवा का ड्रामा खुद ही खेला था, मगर यामागुची मेरी इस फ्रॉड ड्रामाबाजी को समझ गया, क्योंकि इसके आदमियों ने मुझे अगवा नहीं किया था। अब वो मेजर इसी लाइन पर सोच रहा था कि मैंने सभी को धोखे में रख कर और भेस बदल कर ट्रेन में रेनी से दोस्ती की और कला तक पहुंच गया। मेजर ने थोड़ी देर तक सोचने के बाद कहा, फटाबा, मुझे यकीन है कि फरहाद वहां पहुंच गया है। अब ज़रा अकल से काम करो, फिलहाल इसे उलझने की कोशिश न करो। मैं बहुत जल्द मुसल्ला नौजवानों को भेज रहा हूँ, वो लोग कला का मुहासरा करेंगे। ओवर एंड ऑल। इनकी बातें सुनते ही मैं रेनी के कमरे से निकलकर तेज़ी से चलता हुआ फटाबा के कमरे की तरफ जाने लगा। अब मुझे भी अपने बचाव की फिक्र करनी थी।
अगर वो लोग कला को घेर लेते तो हमारा वहां से बचकर निकलना मुश्किल हो जाता। मैंने आर्थर के कमरे के करीब से गुजरते हुए इसके दिमाग की स्क्रीन पर देखा। वो अपने बाजू की मरहम पट्टी कर रहा था और इन दो जापानियों को समझा रहा था कि किस तरह बाजू की अलग होने वाली हड्डी को बिठाया जाता है। आर्थर जख्मी होने के बाद इस काबिल नहीं रहा था कि वो रूथ को इसकी तकलीफ से निजात दिलाता, इसलिए दूसरों को हड्डी बिठाना सिखा रहा था। मैंने इसकी सोच में कहा, फटाबा ने सोनिया को कैद कर दिया होगा, पता नहीं अब वो मोइसोमोटो के साथ क्या कर रहा है। उसे यहाँ बुलाना चाहिए, वो ताकतवर आदमी है, रूथ का बाजू ठीक कर देगा। इस सोच ने आर्थर को कायल कर दिया। उसने एक जापानी से कहा, तुम फौरन जाओ और मिस्टर फटाबा को बुलाकर यहाँ लेकर आओ। मैं आगे जाकर एक दीवार की आड़ में खड़ा हो गया और वो जापानी कमरे से निकलकर हाथ में रिवॉल्वर लिए मुहतात अंदाज में आगे बढ़ता जा रहा था। जब वो मेरे करीब से गुजर कर जाने लगा तो मैंने अपने रिवॉल्वर की नाल इसकी गर्दन पर रख दी। फिर बड़ी आहिस्तगी मगर सफाकी से कहा, खबरदार, मुंह से एक आवाज़ ना निकालना वरना तुम्हारी गर्दन में सुराख हो जाएगा। मैंने इसके हाथ से रिवॉल्वर छीन लिया। फिर इसके चैम्बर को खाली करने के बाद दोबारा इसके हाथ में रिवॉल्वर देते हुए कहा, अब चुपचाप आगे बढ़ो। फटाबा के कमरे में पहुंचकर कहो कि रूथ की हालत बड़ी नाजुक है। आर्थर ने मोइसोमोटो को बुलाया है। वो मेरी हदायत के मुताबिक आगे बढ़ने लगा। मैंने उसे अच्छी तरह समझा दिया कि वो फटाबा के कमरे में पहुंचने के बाद भी मेरे निशाने पर रहेगा और कोई चलाकी दिखाने से पहले ही मर जाएगा। अपनी जान किसे प्यारी नहीं होती। अपनी जान की सलामती के लिए वो हुक्म का बंदा बन गया। फटाबा के कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ था। मैं बाहर दरवाजे की आड़ में खड़ा हो गया। वो मेरी हदायत के मुताबिक मोइसोमोटो को अपने साथ चलने के लिए कहने लगा। फटाबा ने कहा, मोइसोमोटो, अब तुम्हें डरना नहीं चाहिए। क्या तुम दोनों के पास रिवॉल्वर है? अब वो बदमाश तुम्हारा सामना नहीं करेगा। मोइसोमोटो इस जापानी के साथ कमरे से बाहर आ गया। मैं दरवाजे की आड़ में था, मुझे देख ना सका। मैं पंजों के बल चलता हुआ इन दोनों का पीछा करता रहा। थोड़ी दूर जाकर मैंने मोइसोमोटो की गर्दन पर रिवॉल्वर की नाल रख दी। बस अब जरा भी हरकत ना करो, अपना रिवॉल्वर मुझे दे दो। वो सहम कर अपने साथी को देखने लगा, लेकिन इसके साथी का रिवॉल्वर मैं पहले ही खाली कर चुका था। आप तुम दोनों फटाबा के पास वापस चलो और उसे अपने रिवॉल्वर के निशाने पर रख कर दरवाजे पर खड़े हो जाओ। इससे ज़्यादा तुम दोनों को कुछ नहीं करना है, मगर अच्छी तरह याद रखो तुम्हारा अंदाज ऐसा ही हो जैसे तुम दोनों ही फटाबा को गोली मारना चाहते हो। मोइसोमोटो ने खौफ से लरसते हुए कहा, मगर मगर फटाबा का रिवॉल्वर भरा हुआ है और हमारा खाली है, अगर हम इसका निशाना लेंगे तो वो हम पर फायर कर देगा। मैंने इसके सर पर एक चपत मारते हुए कहा, पागल के बच्चे, फटाबा को कैसे मालूम होगा कि तुम दोनों के रिवॉल्वर खाली हैं? इसने तुम दोनों के पास भरे हुए रिवॉल्वर देखे हैं, वो तुम में से किसी पर भी फायर करते हुए डरेगा। चलो आगे बढ़ो। वो दोनों अपने अपने हाथ में रिवॉल्वर पकड़े चुपचाप चलते हुए फटाबा के कमरे के दरवाजे पर पहुंच गए। मैं पहले की तरह दरवाजे की आड़ में खड़ा हो गया। फटाबा ने इन दोनों को देखते ही चौंक कर पूछा, क्या बात है, वापस क्यों आए हो? इन दोनों ने खामोशी से अपने अपने रिवॉल्वर का रुख इसकी जानब कर दिया। मैं इस वक्त बराह रास्त फटाबा के दिमाग में झांक रहा था। वो परेशान होकर सोच रहा था, क्या माजरा है? क्या ये दोनों मुझ पर फायर करना चाहते हैं? मुझे फ़ौरन ही अपना रिवॉल्वर निकालना चाहिए। मैंने मोइसोमोटो की सोच में कहा, मिस्टर फटाबा, आप अपने दोनों हाथ ऊपर उठा लें, रिवॉल्वर निकालने की हिमाकत न करें।
मोइसोमोटो ने बेख्तियार इस सोच के मुताबिक फटाबा से यही बात कही। फटाबा मजबूर होकर अपने दोनों हाथ उठाते हुए बोला, ये क्या मजाक है? क्या तुम दोनों का दिमाग चल गया है? मैं दरवाजे की आड़ से निकल कर इन दोनों के पीछे खड़ा हो गया। वो दोनों मेरे आगे शाना बशाना खड़े हुए थे। मैंने अपना रिवॉल्वर इन दोनों के सरों के दरमियान रखते हुए फटाबा से कहा, तुम्हारे सामने तीन रिवॉल्वर हैं, तुम किसके हाथों मरना पसंद करोगे? वो एकदम से घबरा कर बोला, नहीं जोथनसु, मुझ पर गोली न चलाओ। मैं तुम्हें नाकाबिले शिकस्त तस्लीम करता हूँ। तुम मेरे साथ मिलकर काम करो, मैं तुम्हें आसमान की बुलंदियों पर। मैंने इसकी बात काट कर कहा, मुझे ज़मीन पर रहने दो। तुम्हारे सामने जो चाबी रखी हुई है, इसे चुपचाप सोनिया की तरफ फेंक दो। उसने मेरे हुक्म की तामील की। मैंने एक बार फिर मोसोमोटो के सर पर चपत मारते हुए कहा, जाओ बेटे, सोनिया की हथकड़ी खोल दो। वो सोनिया के पास जाने लगा। सोनिया सोच रही थी कि मोसोमोटो करीब आएगा तो वो इसे रिवॉल्वर ले लेगी। मैंने मैंने इसे सोच के ज़रिए समझाया, सोनिया, मोसोमोटो का रिवॉल्वर खाली है, तुम वहां से उठकर फटाबा के रिवॉल्वर पर कब्जा करो। मोसोमोटो इसकी हथकड़ी खोल चुका था। वो वहां से उठकर फटाबा के पीछे गई, फिर इसकी जेब में हाथ डालकर रिवॉल्वर निकाल लिया। मैंने कहा, फटाबा, तुम्हारे आदमियों ने तुम्हें निशाने पर रखा है। अभी चंद मिनट पहले ये तुम्हारे अपने थे, तुम्हारे वफादार थे, अब मेरे गुलाम हैं। क्या तुम्हारी अक्ल काम करती है कितनी जल्दी कैसे काया पलट गई? फटाबा का बाप भी नहीं समझ सकता था कि इनके रिवॉल्वर खाली हैं। इसे तो इन रिवॉल्वरों से अपनी मौत नजर आ रही थी। वो सचमुच बहुत ज़्यादा हैरान था कि ये सब कुछ कैसे हो गया। मैंने उसे कहा मैंने उसे कहा, अब तुम्हारी ज़िंदगी की ज़मानत सिर्फ इसी शर्त पर दी जा सकती है कि तुम मेरे हर हुक्म की तमील करो। बोलो, मंजूर है? उसने परेशान होकर पूछा, तुम क्या चाहते हो? मैं अभी बताता हूँ। मैंने मज़ीद कुछ कहने से पहले अपनी जेब से आहनी नाखूनों वाले पंजे निकालकर सोनिया की तरफ उछाल दिए और इसे कहा, सोनिया, इसे पहन लो। अगर फटाबा मेरे किसी हुक्म से इनकार करे तो उसके जिस्म के किसी भी हिस्से से एक पाव गोश्त नोच लेना। वह अपनी उंगलियों पर आहनी नाखून चढ़ाने लगी। फटाबा खौफजदा होकर थूक निकल रहा था। वो ना तो कमज़ोर था और ना ही बुजदिल था, लेकिन ऐसे वक्त बड़े बड़े शहजोर भी मजबूर हो जाते हैं जब चारों तरफ से रिवॉल्वर ठाए ठाए बजने के लिए तैयार हों। इसके सामने इसके दो साथियों के रिवॉल्वर थे। तीसरा रिवॉल्वर मेरे हाथ में था। चौथा रिवॉल्वर सोनिया ने इसकी जेब से निकाल लिया था। इस पर सितम ज़रीफ़ी ये कि अब आहनी नाखूनों का इजाफा हो गया था। इसके बाद मैंने इसे पूछा, फटाबा, तुम्हारे पास ट्रांसमीटर का काफ़ी बड़ा सेट है। मैं जानता हूँ जदीद मैकेनिज्म के तहत इसमें फ्रीक्वेंसी तब्दील हो जाती है। तुम इसके ज़रिए कर्नल जोशोहू के ट्रांसमीटर की गुफ्तगू भी सुनते होगे। जवाब दो, क्या मैं गलत कह रहा हूँ? उसने ट्रांसमीटर और मुख्तलिफ आलात की जानब कनखियों से देखा। उसका दिमाग कह रहा था, ये कमबख्त इन मशीनों को इस्तेमाल करना जानता है, तभी ऐसी बात कह रहा है। इस सिलसिले में कोई झूठ काम नहीं आएगा। ये सोचने के बाद उसने इकरार कर लिया कि फ्रीक्वेंसी तब्दील करके दूसरों के ट्रांसमीटरों की आवाज़ें पकड़ी जा सकती हैं और इनसे राब्ता भी कायम किया जा सकता है। मैंने उसे कहा, ठीक है, अब कर्नल जोशोहू से राब्ता कायम करो। वो हिचकिचाने लगा। सोनिया ने बड़े प्यार से इसके सर को आहनी नाखूनों से सहलाते हुए कहा, मेरे फुटबॉल बेटे, देर ना करो, वरना इन नाखूनों से फुटबॉल की हवा निकल जाएगी। वो मजबूरन ट्रांसमीटर की तरफ झुककर कर्नल जोशोहू से राब्ता कायम करने लगा। मैंने सोच के ज़रिए सोनिया से कहा, मेरी जान, जैसे ही राब्ता कायम हो तो तुम ट्रांसमीटर का माइक अपने हाथ में ले लेना, फिर कर्नल से वही बातें करना जो मैं सोच के ज़रिए तुमसे कहता जाऊँगा। सोनिया ने यही कहा। फ्रिक्वेंसी तब्दील होते ही वो अपने हाथ में माइक लेकर बोलने लगी। Hello hello, Sonia calling, hello mister Joshua, Sonia calling, over. दूसरी तरफ़ से कर्नल जोशोहू की आवाज़ सुनाई दी। हेलो सोनिया, जोशोहू अटेंडिंग, तुम कहाँ गायब हो गई थी? मैं बहुत परेशान हूँ। क्या सुजुको मिल गई? ओवर। जी हाँ, सुजुको और फरहाद दोनों ही मिल गए हैं। अब मैं जो कुछ कहती हूँ आप इसके मुताबिक फ़ौरन एक्शन लें। आप सबसे पहले मेजर यामागुची को हिरासत में लें, वही आपके खिलाफ साजिशें कर रहे हैं। ओवर। सोनिया, ये मेरे लिए चौंका देने वाली खबर है कि मेजर यामागुची के मेजर यामागुची जैसा जिम्मेदार अफसर गद्दार है। क्या तुम इसके खिलाफ कोई सबूत पेश कर सकती हो? ओवर। यहाँ चंद मुजरमों को इसके खिलाफ गवाह के तौर पर पेश किया जा सकता है। हम सबूत हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। आप फ़िलहाल हिफाजती इकदाम के तौर पर इसे नज़रबंद तो कर सकते हैं। ओवर। हाँ, ऐसा हो सकता है। तुम कम से कम मुझे सुजुको की आवाज़ सुनाओ, मैं इसके लिए बहुत बेचैन हूँ। ओवर। आप अपनी बेटी की आवाज़ सुन लेंगे, मगर अभी वो दूसरे कमरे में है। हमें एक कला में मकसूर हमें एक कला में महसूर करने की कोशिश की जा रही है। मैं इस कले का पता बता रही हूँ, आप फ़ौरन ही मुसल्ह फ़ौज को यहाँ रवाना करें। बड़ी एहतियात की ज़रूरत है। कला के बाहर मुसल्ह दुश्मन इनसे ज़रूर टकराएँगे। इसके बाद वो कला का महल्ले वकू बताने लगी। जब गुफ्तगू ख़त्म हो गई तो उसने माइक को मेज़ पर रख दिया। मैंने फटाबा से कहा, आप बताओ कि तुम मेजर यामागुची के खिलाफ कोई सबूत पेश कर सकते हो? उसने हिचकिचाते हुए कहा, तो, तो तुम्हें गलत फहमी हुई है, मेजर यामागुची का हमसे कोई ताल्लुक नहीं है। मैं सोनिया से कहा, पंजा मारो। वो शेरनी की तरह गुर्राई और फिर देखते ही देखते उसके दाएँ शाने का गोश्त नोच लिया। फटाबा चीख मारकर कुर्सी से लुढ़क गया। मुझे खतरे का एहसास हुआ क्योंकि आर्थर के पास एक जापानी ऐसा था जिसके पास भरा हुआ रिवॉल्वर मौजूद था। वो चीख की आवाज़ सुनकर इधर आ सकता था। मैंने सोनिया से कहा, तुम इन तीनों को संभालो, मैं भी आ रहा हूँ। सोनिया ने कहा, तुम फिक्र ना करो, अगर इन लोगों ने कुछ गड़बड़ की तो मैं पहली फुर्सत में गोली मार दूंगी। मैं तेज़ी से चलता हुआ आर्थर के कमरे की तरफ जाने लगा। मेरा ख्याल दुरुस्त निकला। उधर से दौड़ते हुए कदमों की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। मैं फ़ौरन ही दीवार की आड़ में खड़ा हो गया। वो जापानी तेज़ी से दौड़ता आ रहा था क्योंकि अब एक वही दौड़ने के काबिल रह गया था। जब वो मेरे करीब से गुजर कर आगे निकल गया तो मैंने इसके पाँव पर गोली चला दी। वो उछल कर गिरा, फिर अपनी बाएं रान को पकड़कर तड़पने लगा। रिवॉल्वर इसके हाथ से छूट कर दूर जा पड़ा था। मैंने आगे बढ़कर उसे उठा लिया। फिर मैंने सोच के ज़रिए सोनिया से कहा, अब यहाँ तकरीबन सभी ज़ख्मी हैं। तुम्हारे सामने सिर्फ एक जापानी और मोसोमोटो सही सलामत खड़े हुए हैं। तुम अपनी आसानी के लिए इन्हें भी हाथ पाँव से मजदूर बना सकती हो। अब मैं इस जहरीले आदमी की तरफ जा रहा हूँ जो इन लोगों के लिए बड़ी अहमियत रखता है। तुम इन लोगों से मेजर यामागुची के खिलाफ सबूत हासिल करने की कोशिश करो। ये कहकर मैं तेज़ी से चलता हुआ आर्थर के कमरे में पहुंच गया। इसके जिस बाजू पर गोली लगी थी वहां अब पट्टी बंधी हुई नजर आ रही थी। रूथ पलंग पर लेटी हुई अब तक तकलीफ से कराह रही थी। कोई इसके बाजू की हड्डी दुरुस्त करने वाला न था और आर्थर एक हाथ से ही काम कर नहीं सकता था। वो मुझे देखते ही गिड़गिड़ाने लगी।
जोथनसु, खुदा के लिए मुझ पर रहम करो, मैं तकलीफ़ से मरी जा रही हूँ, मेरा बाजू ठीक कर दो, मैं तुम्हारा एहसान, मैं तुम्हारा एहसान ज़िंदगी भर नहीं भूलूँगी। मैंने कहा, डार्लिंग, मैं जोथनसु नहीं हूँ, फरहाद हूँ। तुम इस वक्त सोनिया के रूप में हो, अगर सचमुच की सोनिया हो, अगर सचमुच की सोनिया होती तो इन बाहों को अपनी गर्दन में सजाने के लिए ज़रूर दुरुस्त कर देता। वो खौफजदा नज़रों से मुझे देखने लगी। पहले उसे शुबा था कि मैं इंटेलिजेंस का आदमी हूँ। वो सोच भी नहीं सकती थी कि इस नकली सोनिया के साथ असली फरहाद आ सकता है। आर्थर समझ रहा था कि मैं रूथ की तरफ मुतवज्जा हूँ, इसलिए वो आहिस्ता आहिस्ता मेज़ की तरफ खिसक रहा था। उसके दिमाग ने चुगली खाई कि वो क्या करना चाहता है। मैं इसे अनजान बना रूथ से तंजिया गुफ्तगू कर रहा था। फिर जैसे ही इसका हाथ मेज़ की दराज की तरफ बढ़ा, मैंने फायर कर दिया। वो एक गोली खाकर फर्श पर गिर पड़ा। बेचारे का दूसरा बेचारे का दूसरा हाथ भी हमेशा के लिए बेचारा हो गया था। रूथ सहमी हुई नज़रों से मुझे देख रही थी। खौफ के मारे वो थोड़ी देर के लिए अपनी तकलीफ भूल गई, क्योंकि अब मेरे रिवॉल्वर का रुख उसकी जानब था। मैंने बड़ी सफाकी से मुस्कुराते हुए पूछा, ओके डार्लिंग, आप तुम्हारे दूसरे बाजू के साथ क्या सलूक किया जाए? न, नहीं, वो पलंग पर पीछे की जानब खिसकने लगी। मुझ पर गोली ना चलाओ, मुझ पर रहम करो। पीछे की जानब खिसकने की वजह से इसकी तकलीफ बढ़ गई। मैंने कहा, मैं तुम पर रहम कर सकता हूँ अगर तुम मेरी दोस्त बनकर मेरा साथ दो। मैं दिलो जान से तुम्हारा साथ दूंगी। तुम्हारी दोस्ती मेरे लिए फ़ख्र का बायस होगी, तुम मुझे आजमा कर देख लो। पीछे की जानब खिसकने की वजह से इसकी तकलीफ बढ़ गई। मैंने कहा, मैं तुम पर रहम कर सकता हूँ अगर तुम मेरी दोस्त बनकर मेरा साथ दो। मैं दिलो जान से तुम्हारा साथ दूंगी। तुम्हारी दोस्ती मेरे लिए फ़ख्र का बायस होगी, तो मुझे आजमा कर देख लो। अच्छा तो मैं आजमा रहा हूँ, मेरे सवाल का सही जवाब दो। क्या तुम कोई सबूत पेश कर सकती हो कि तुम्हारी तंजीम से मेजर यामागुची का गहरा ताल्लुक है? हाँ, मैं सबूत पेश कर सकती हूँ। इस किला के तहाने में तुम्हें इसके खिलाफ बहुत सा मवाद मिलेगा। शाबाश, मैंने जेब में रिवॉल्वर रखकर इसकी तरफ बढ़ते हुए कहा, तुम वाकई दोस्ती का सबूत दे रही हो। मैं अभी तुम्हारे बाजू की हड्डी ठीक किए देता हूँ। मैं पलंग पर आ गया, फिर इस पर झुककर इसके बाजू को आहिस्तगी के साथ थाम कर बाजू से उखड़ी हुई हड्डी को धीरे धीरे सहलाने लगा, उसे जोड़ की तरफ पहुंचाने लगा। वो तकलीफ की शिद्दत से बेहाल हो रही थी। फिर अचानक ही मैंने इसके बाजू को एक ज़ोर का झटका दिया। खट की आवाज़ के साथ हड्डी जोड़ में बैठ गई। वो एक ज़ोर की चीख मारकर बिल्कुल निढाल सी हो गई और गहरी गहरी सांसें लेने लगी। उसका बाजू दुख रहा था, मगर पहले जैसी तकलीफ नहीं थी। मैंने उससे कहा, तुम्हारे डॉक्टर आर्थर के पास मालिश के लिए यकीनन कोई ज़ुद असर दवा होगी। मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि मैं तुम्हारा ब्लाउज़ खोलकर शाने और बाजू की मालिश कर सकूं। ये काम तुम खुद ही करो। मैं उसे छोड़कर फिर सोनिया की तरफ जाने लगा। उसके साथ ही मैं रूथ के ख्यालात को पढ़ता जा रहा था। वो आहिस्ता आहिस्ता उठकर दवाओं की अलमारी के पास जाना चाहती थी। आर्थर अपनी तकलीफ से कराहते हुए इससे इल्तजाएं कर रहा था, रूथ मेरी मदद करो, देखो खून तेज़ी से बह रहा है। सॉरी आर्थर, मैं फरहाद से पूछकर मदद करूंगी, इसलिए कि मुझे अपनी ज़िंदगी से प्यार है। वो दांत पीसते हुए बोला, क्या बकती हो, क्या तुम तंजीम से गद्दारी करोगी? वो तंजीम को एक नस्वानी किस्म की गाली देती हुई बोली, ये तंजीम हमारी हिफाजत के लिए क्या कर रही है? वो तनहा आदमी हम सबको चूहों की मौत मार रहा है। तुम देख लो कि खुद किस तरह सिसक रहे हो, तड़प रहे हो। मैंने कई बार गोलियां चलने की आवाज़ें सुनी हैं। साफ ज़ाहिर है कि हमारे दूसरे साथियों की हालत भी तुमसे मुख्तलिफ नहीं है। ऐसे वक्त गिरलाश हमारे काम आता है, मगर तुमने उसे भी रेनी के साथ एक कमरे में बंद कर दिया है। नहीं आर्थर, अब मैं फरहाद की मर्ज़ी के खिलाफ कोई कदम उठाकर किसी मुसीबत में नहीं पड़ूंगी। मैं इसकी बातें सुनता रहा। फटाबा के कमरे में पहुंच गया। इसी वक्त सोनिया ने इस जापानी नौजवान पर गोली चलाई थी जिसके हाथ में खाली रिवॉल्वर था। इसने सोनिया को गाफिल समझकर इस पर छलांग लगाई थी, फिर फिजा में उछलते ही ज़मीन पर आ गया था, क्योंकि सोनिया की गोली ने इसे ज़मीन पर पहुंचा दिया था। इसकी इसकी कमीज सीने पर लहू से भीग रही थी। मैं दरवाजे पर खड़ा चुपचाप वो तमाशा देख रहा था। सोनिया ने फटाबा से कहा, मैं औरत हूँ, मगर मेरे दिल में रहम नहीं है, इसलिए फरहाद ने थोड़ी देर पहले जो सवाल किया था इसका फ़ौरन जवाब दो। वो अपने शाने के उधड़े हुए गोश्त पर हाथ रखकर लर्ज कर बोला, मैंने झूठ नहीं वो मैं मैंने झूठ बोला था। मेजर यामागुची का ताल्लुक हमारी तंजीम से है, मगर मेरे पास इसके खिलाफ कोई सबूत नहीं है। मैंने सोनिया से कहा, यह झूठ बोल रहा है, पंजा मारो। फटाबा फ़ौरन ही फर्श पर से उछलकर खड़ा हो गया। अब वो मरने मारने पर आमादा हो गया था, लेकिन सोनिया भी इसकी तरह फुर्तीली थी। उसने इसके मुंह पर पंजा मारा। वो वाकई बेरहम और संगदिल थी, दुश्मनों से मुरव्वत करना जानती ही ना थी। फटाबा दोनों हाथ मुंह पर रखकर चीख रहा था। चेहरे पर हाथ रखने से पहले मैंने इसकी एक झलक देखी थी और मैं यकीन से कह सकता था कि इसका शनाख्ती कार्ड अब इसके लिए बेकार हो गया था, क्योंकि इसका चेहरा नाकाबिले शनाख्त होकर रह गया था। सोनिया, मैंने कहा, अब इसे कुछ ना पूछो, मैं मालूमात हासिल कर चुका हूँ। तुम यहाँ ट्रांसमीटर के पास रहो, मैं सुजुको को यहाँ लेकर आता हूँ। क्या मैं उसे यहाँ नहीं ला सकती? तुम्हारा जाना क्या ज़रूरी है?